खबरों में बने रहने के लिए बेल आइकॉन दबाएँ और हमारे R9 टीवी को सब्सक्राइब करें।
ये झूठ है, झूठ है, झूठ है।
आज राहुल गांधी पूरी तरह से एक्सपोज हुए हैं।
न डिटेंशन सेंटर में भेजा जा रहा है, न हिंदुस्तान में कोई डिटेंशन सेंटर है।
नमस्कार, स्वागत है आपका नाइन टीवी पर। दिन की सबसे बड़ी बहस लेकर मैं श्वेता भट्टाचार्य आप सभी का स्वागत करती हूं। डिटेंशन का टेंशन, जी हां, कुछ ऐसा ही लगता है कि राहुल गांधी को डिटेंशन का टेंशन हो गया है। लेकिन इस टेंशन में राहुल गांधी ने एक ट्वीट ऐसा कर दिया कि उन पर अब सवाल उठने लगे। आज इसी विषय पर हम चर्चा करेंगे और जानेंगे कि क्या डिटेंशन सेंटर के नाम पर सियासत का काम हो रहा है, कौन कर रहा है ये सियासत, क्या सच है डिटेंशन सेंटर का। इस पर हम चर्चा करेंगे, अपने मेहमानों के साथ जुड़ेंगे, लेकिन उससे पहले इस रिपोर्ट पर जरा नजर डाल लीजिए।
कोई देश के मुसलमानों को न डिटेंशन सेंटर में भेजा जा रहा है, न हिंदुस्तान में कोई डिटेंशन सेंटर है।
CAA और NRC को लेकर छिड़ी जंग में अब नया हथियार डिटेंशन सेंटर बन गया है। प्रधानमंत्री मोदी ने दिल्ली के Ramlila Maidan से देश में डिटेंशन सेंटर न होने का भरोसा दिलाया था। अब उसी बयान के बहाने राहुल गांधी ने प्रधानमंत्री मोदी पर सवाल उठाए हैं, लेकिन शब्दों की मर्यादा राहुल भूल बैठे। बस इसी के साथ राहुल गांधी एक बार फिर बीजेपी के निशाने पर आ गए हैं।
देखिए, किस तरह के शब्दों का, किस तरह की भाषा का उपयोग कर रहे हैं राहुल गांधी, सारी मर्यादा तोड़ रहे हैं। डिटेंशन सेंटर के बारे में झूठ बोल रहे हैं।
जहां तक राहुल गांधी जी का सवाल है, शायद उनको पता नहीं है कि प्रधानमंत्री आरएसएस के प्रधानमंत्री नहीं, भारत के प्रधानमंत्री होते हैं। उनके भी प्रधानमंत्री हैं, हमारे भी प्रधानमंत्री हैं और पूरे भारत के प्रधानमंत्री हैं।
राहुल गांधी अपने बयानों को लेकर हमेशा विवादों में रहते हैं। ताजा ट्वीट के बाद एक बार फिर उनकी भाषा पर सवाल उठने लगे हैं। उन्होंने प्रधानमंत्री मोदी के लिए जिस अमर्यादित शब्द का प्रयोग किया, बीजेपी ने वही शब्द घुमाकर राहुल को दे मारा। जिस डिटेंशन सेंटर का हवाला देकर राहुल गांधी ने भाषा की मर्यादा तोड़ी, उस पर बीजेपी ने अपने दावों के साथ पलटवार किया।
खुद राहुल गांधी जी की कांग्रेस सरकार ने यह माना है कि तीन डिटेंशन कैंप हमने Assam में खोला है।
और कहां खोला है? गोलपारा में, कोकराझार और सिलचर में। और तीन सौ बासठ लोग इन डिटेंशन सेंटर में डिटेन किए गए हैं राहुल गांधी जी के सरकार के द्वारा। इससे पहले कि वो डिपोर्ट किए जाएं, उससे पहले वो डिटेन किए गए हैं इन डिटेंशन सेंटर। दो हज़ार बारह में आपकी माताश्री एनडीए की चेयरपर्सन थी और मनमोहन जी देश के प्रधानमंत्री थे, उनके अंडर में यह रिपोर्ट प्रस्तुत किया गया था और आपकी सरकार ने Assam की सरकार को यह निर्देश दिया था कि आप डिटेंशन सेंटर एस्टैब्लिश करें।
बीजेपी के दावों की माने तो जिस डिटेंशन सेंटर का सहारा लेकर राहुल गांधी प्रधानमंत्री मोदी के लिए आपत्तिजनक भाषा बोल रहे हैं, उसकी हकीकत कुछ और ही है। बहरहाल सच और सियासत अपनी जगह है, लेकिन प्रधानमंत्री किसी दल का नहीं बल्कि पूरे देश का होता है, लिहाजा उस पद की गरिमा का ख्याल सबको रखना चाहिए। राहुल गांधी की अमर्यादित टिप्पणी को किसी भी तर्क के सहारे सही नहीं ठहराया जा सकता। Bureau report, R nine TV. तो आर नाइन टीवी के कुछ सवाल हैं, वो सवाल हम आपके सामने रखते हैं। प्रधानमंत्री के लिए अमर्यादित भाषा का इस्तेमाल क्यों? आखिरकार इस तरह की भाषा का इस्तेमाल क्यों करना पड़ा राहुल गांधी को? डिटेंशन सेंटर को लेकर कौन भ्रम फैला रहा है? ये अचानक से डिटेंशन सेंटर का भूत कहां से आ गया है और भ्रम की स्थिति क्यों है, कंफ्यूजन क्यों है? राजनीति में भाषा का स्तर कितना नीचे गिरेगा? डिटेंशन कैंप किसी सियासी साजिश का हिस्सा तो नहीं? तो इन सवालों के जवाब जो है एक घंटे में हम तलाशने की कोशिश करेंगे। हमारे साथ तमाम जो पैनलिस्ट जुड़े हुए हैं उनसे आपको इंट्रोड्यूस कराती हूं। कांग्रेस और बीजेपी के गेस्ट थोड़ी ही देर में हमारे साथ जुड़ने वाले हैं। बाकी जो गेस्ट हमारे साथ जुड़े हुए हैं उनसे आपको इंट्रोडक्शन कराती हूं। डॉक्टर एम यू दुआ जो कि पॉलिटिकल एनालिस्ट हैं, इस वक्त हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं। अनिल मिश्रा वरिष्ठ पत्रकार हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं। प्रेम कुमार वरिष्ठ पत्रकार के तौर पर हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं। दीपक शंखधर संघ के विचारक हैं, हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं और सपा के नेता संजीव चौधरी भी हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। क्योंकि अब कांग्रेस के लीडर रहते तो उनसे सबसे पहला सवाल जाता, लेकिन वो नहीं है। तो प्रेम जी, सबसे पहले आपके पास आना चाहूंगी, क्या लगता है भाषा का स्तर गिरता जा रहा है, आरएसएस के प्रधानमंत्री, और अगर आपको कुछ कहना है, कुछ चीजें लानी है, प्रधानमंत्री ने Ramlila Maidan से जो कुछ कहा सही कहा गलत कहा ये अलग बात है, तर्क अलग आप दे सकते थे, लेकिन ये भाषा कहां तक सही है?
देखिए, मेरे ख्याल से भाषा की मर्यादा तो सबको रखनी चाहिए, कोई भी पॉलिटिशियन हो। और ये जो वाक्य है आरएसएस के प्रधानमंत्री नहीं चलेगा। ये वाक्य आ, मतलब इस तरह से हम प्रधानमंत्री सबके होते हैं और ये बोलने में ये एहतियात बरतना ज़रूरी है कि हम ठीक है, ये सोच हो सकती है कि प्रधानमंत्री के व्यवहार में, जबकि वो बोलते हैं कि प्रदर्शनकारियों को पहनावे से पहचानिए, तो व्यवहार में वो वो भी प्रधानमंत्री की पद की मर्यादा नहीं रख रहे हैं, ये बात है। लेकिन इस बात को रखने के लिए हम अच्छे शब्दों का, अच्छे तरीके का इस्तेमाल कर सकते हैं, ये ज़रूरी है। देखिए, पीछे पिछले दिनों लगातार ऐसे राजनीतिक हालात बने हैं और इस देश में एक ये भी समस्या है कि जब चुनाव आते हैं, बारह महीने चुनाव का मौसम होता है और प्रधानमंत्री जी हर चुनाव में मौजूद हो जाते हैं और चुनावी भाषण देने के क्रम में वो सारी मर्यादाएं टूटती हैं, तो हमें प्रधानमंत्री के पद पर वो आंच आती है इन मर्यादाओं के टूटने का। जैसा कि मैंने कहा कि वो पहनावे से को जोड़ करके उन्होंने झारखंड की रैली में जो बयान दिया था, तो इस, इसका ख्याल खुद प्रधानमंत्री जी को भी रखना चाहिए और विपक्ष को भी और अच्छी भाषा में काउंटर करना चाहिए।
नहीं, ये नहीं लगता है प्रेम कुमार जी कि जिस तरीके से ये बात अगर राहुल गांधी सामने रखना चाह रहे थे, जो माटिया का जिक्र वीडियो में किया गया है, आप ऐसे भी कह सकते थे, कहीं ना कहीं इस बात को हल्का करते हैं।
बिल्कुल
आपने जो आपने लिख दिया उस पर अब आप पर फोकस, आप पर सवाल उठने लगे। संबित पात्रा को देखा हमने कि आक्रामक हो गए, पूरी बीजेपी जो है अब पलटवार करती नजर आ रही है। आप अगर इस बात को बहुत सीरियस तरीके से रखना चाह रहे थे और देश की जनता को बताना चाह रहे थे, तो इस तरह की भाषा का इस्तेमाल करेंगे तो आप खुद अपना कद छोटा कर रहे हैं।
बिल्कुल, आप इसमें और आप एक बात जोड़ लीजिए कि जब राहुल गांधी जो बात कहना चाह रहे थे उस बात पर अब बहस न होकर के उनकी भाषा पर बहस होने लग गई, तो वास्तव में उनके कहने का मकसद ही खत्म हो गया।
जी,
तो अगर हम अपनी बात को प्रभावशाली तरीके से कम्युनिकेट करना चाहते हैं कि हमारे प्रधानमंत्री जी एक वर्ग के प्रधानमंत्री बनकर रह गए हैं, वो पूरे हिंदुस्तान के बारे, बारे में नहीं सोच रहे हैं, उनकी सोच में भेदभाव आ गया है, अगर ये बात हम कहना चाहते हैं तो इसको कहने का तरीका ऐसा होना चाहिए कि उसी बात पर डिबेट हो, न कि इस बात पर डिबेट हो कि आपने कहा कैसे।
बस बस यही यही मुद्दा तो यही हो जाता है कि आप कहना कुछ चाहते हैं, हमेशा यही होता है राहुल गांधी के साथ, और ये एक बार नहीं हो रहा, ये रिपीटेडली हो रहा है कि आप कभी SupremeCourt में जाके कहते हैं कि हमने ये नहीं, मैं ये नहीं कहना चाहता था, वहां माफी मांगते हैं या वहां आपको हल्फनामा देना पड़ता है।
जी जी जी
तो आपको कहीं तो कहीं सीख लेनी चाहिए कि आप जिस मैटर को देश की जनता के सामने उठाना चाहते हैं, अगर इस तरह की अमर्यादित भाषा का इस्तेमाल करेंगे तो आप खुद टारगेट पर आएंगे। संजीव चौधरी, आपको तो लगता है, आप आ, ये खुद कहना है अखिलेश यादव का भी कि प्रधानमंत्री NarendraModi झूठ कह रहे हैं, या NRC और एनपीआर को लेकर आपके नेता भी कह चुके हैं, आपको क्या ये भाषा सही लगती है राहुल गांधी की?
देखिए, भाषा प्रधानमंत्री जी के लिए या कोई राज्य के मुख्यमंत्री के लिए या कोई सम्मानित पद पे हमारे देश के अंदर जो भी हैं, भाषा का इस्तेमाल तो सही चयन हो करना चाहिए किसी भी नेता को, किसी भी नेता के लिए। लेकिन इन भारतीय जनता पार्टी के लोगों को इतना दुख क्यों हो रहा है? इन्होंने पीछे माननीय हमारे अखिलेश यादव जी के लिए क्या कहा था, शायद वो आप, आपको भी पता है, मुझे बताने की कोई ज़रूरत नहीं है। यही भारतीय जनता पार्टी के लोग थे। अखिलेश यादव जी के लिए किस शब्द का इन लोगों ने उपयोग किया था? तो जब आप अप, कोई भी चीज अगर पत्थर ऊपर फेंकोगे तो आपके सर पे जरूर लगेगा वो, ये मैं निश्चित कह देना चाहता हूं। आज इनको दर्द हो रहा है।
नहीं तो कितना गिरेगा सर? एक डिसाइड कर लीजिए ना, एक सीमा एक रेखा आप लोग सब लोग बैठ के डिसाइड कर लीजिए।
देखिए, सबसे पहले देखिए श्वेता जी, श्वेता जी मुझे बोलने तो दीजिए जब आपने मुझसे क्वेश्चन किया। सबसे पहले तो मैंने पहले ही मैं कह चुका हूं शब्दों का चयन जरूरी है किसी के लिए भी, लेकिन
नहीं तो ये ये कौन सी बात हुई सर कि आप कह रहे हैं शब्दों का चयन जरूरी है, ये आप मान रहे हैं, लेकिन उसके बाद आप ये कहते हैं कि देखिए उन्होंने मुझे क्या कहा, अगर उन्होंने मुझे गाली दी तो मैं भी गाली दूंगा।
जी नहीं तो इनको, इनको, इनको भारतीय इन भारतीय देखिए सबसे सबसे पहले सबसे
ये तो ये तो वो हिंदुस्तान नहीं है ना, ये गांधी का हिंदुस्तान नहीं हो सकता जहां गांधी जी कहते थे कि अगर एक थप्पड़ लगे तो दूसरा गाल आगे बढ़ा दो। यहां तो अब उल्टा हो रहा है सर, राजनीतिक पार्टियों में ये देखने को मिल रहा है, तुमने अगर गाली दी तो मैं तुम्हें उससे ज्यादा बड़ा गाली दे सकता हूं।
देखिए नहीं, आज, आज, आज इन आज इन भारतीय जनता पार्टी के लोगों को इतना दर्द क्यों हो रहा है? तब दर्द नहीं हुआ कि किसी को देखिए तो वो भी, वो, वो भी, वो भी किसी प्रदेश के मुख्यमंत्री थे, एक सम्मानित थे, इनको, इनको तब शर्म नहीं आई कि क्या सब तब, तब इन्होंने, तब, तब इन्होंने क्यों नहीं कहा कि ये गलत हो रहा है?
सर क्या भारतीय जनता पार्टी का प्रधानमंत्री होता है? क्या भारतीय जनता पार्टी का प्रधानमंत्री होता है या देश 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 के किसी पद पर बैठे हैं?
तब ये कहां चले गए थे? ये पाकिस्तान चले गए थे तब। केवल ये भारतीय जनता पार्टी के लोग हिंदुस्तान के अंदर पाकिस्तान हिंदुस्तान कराना चाहते हैं, इनका कोई मुद्दा नहीं है। रोजगार पे क्यों नहीं चर्चा करते ये? कोई डिबेट रोजगार पे क्यों नहीं होती? चिकित्सा पे क्यों नहीं होती?
अरे तो आप लेकर आइए ना सर, आप लेकर आइए, आप लेकर आइए।
देखिए मुझे आप बोलने तो अब जब आप मुझे बोलने ही नहीं, आप मुझे बोलने ही नहीं, आप मुझे बोलने ही नहीं दोगे, मेरे हर क्वेश्चन पे आप ही
डिटेंशन सेंटर का मुद्दा कैसे उठा सर? चलिए सर आप बताइए तो सही, आपको बोलने दे रही हूं सर। आप कह रहे हैं कि वो बात नहीं कर रहे हैं, वो जिस पर बात कर रहे हैं, आप अगर चाहते हैं कि रोजगार पर बात हो तो रोजगार की मुद्दों को लेकर आइए ना सर, आप लेकर आइए ना।
करते ही नहीं है रोजगार पे बात। देखिए कांग्रेस, पहले तो मैं आपको बता दूं, कांग्रेस और भारतीय जनता पार्टी दोनों ही एक जैसी हैं। ये अपने आप को सुपीरियर बनाने की कोशिश कर रहे हैं, वो कह रहे हैं हम बड़े, ये दोनों ही गलत हैं। मैं आपको बता देना चाहता हूं इस डिबेट पे।
आपकी पार्टी भाषा का ख्याल रखती है, आप ये कहना चाह रहे हैं?
देखिए मैंने पहले कहा कि भाषा का शब्द का चयन जरूरी है, लेकिन इन भारतीय जनता पार्टी के लोग, प्रधानमंत्री जी को देखिए हर रैली के अंदर जोर जोर से बोलने लगते हैं। जोर जोर से बोलने का क्या मतलब है? यानी कि जोर से बोलने से गलत बात सही हो जाएगी। झारखंड में आप देखिए राम मंदिर के मुद्दे को लेकर बैठ गए, तो इनको प्रधानमंत्री जी को भी कुछ, प्रधानमंत्री जी को भी, जब प्रधानमंत्री जी को भी ये ध्यान रखना चाहिए।
तो इसका मतलब आ, इसका मतलब किसी को राइट मिल जाता है अनाप शनाप बोलने का।
मुझे अभी हमारे प्रेम कुमार जी, मैं बिल्कुल पूर्ण से सहमत हूं उनसे कि जो उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री जो हमारे देश के प्रधानमंत्री हैं उनको भी ये देखना चाहिए मुझे कहां कौन सी बात कहनी है। ये नहीं आप झारखंड में जा रहे हो मंदिर का मुद्दा लेके बैठे हो, भाई मंदिर आपने, आपने थोड़ी बनाया मंदिर, मंदिर तो कोर्ट ने बनाया है।
अरे वो छोड़िए ना, वो बीजेपी की स्ट्रैटेजी है ना, वो बीजेपी की स्ट्रैटेजी है। आप किसी को रोक थोड़े ना लेंगे संजीव जी, ये क्या बात हो गई?
आपको, आपका क्या मतलब मंदिर का? आप क्यों श्रेय लेना चाहते हो?
बात डिटेंशन सेंटर की हो रही है, बात राजनीति में भाषा के स्तर के गिरते की हो रही है कि कितना स्तर गिरेगा, एक डिसाइड कर लीजिए ना बैठ के सर, बैठ के ये से भी डिसाइड कर लेना चाहिए कि अनपार्लियामेंट्री लैंग्वेज कितना इस्तेमाल करेंगे आप लोग।
देखिए, आज आज मुझे लगता है, श्वेता जी, मुझे लगता है बीजेपी वालों से ज़्यादा दुख, बीजेपी वालों से ज़्यादा दुख, श्वेता जी, बीजेपी वालों से ज़्यादा दुख आपको हो रहा है।
कोई एक बोलता सर कोई लेवल नहीं रह गया है, ये मानना पड़ेगा, और किसी पार्टियों में नहीं रह गया है।
जिस दिन हमारे अखिलेश यादव जी को गलत चयन इन्होंने शब्दों का किया था, आप कहाँ थे तब?
बस सर मिल गया, मिल गया सर, मिल गया, मिल गया, मिल गया मुद्दा सर।
नहीं, आप बताइए।
मीडिया को टारगेट कर लिया, आपको बहुत खुशी मिलती है कि मीडिया को चार बात सुना दो, यही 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 खून में है, यही सोच में है, यही खून में है, यही सोच में है।
नहीं, हमें देखिए, हम नहीं सुनाते, हम कह रहे तब भी आपको, तब भी आपको यही यही बात रखनी चाहिए थी कि गलत चयन क्यों किया इन्होंने।
क्या बात कर रहे हैं सर, क्या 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 बात चाहिए? मैं सिर्फ कह रही हूं कि एक लाइन डिसाइड कर लीजिए, लाइन डिसाइड होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए?
हमारे हमारे हमारी पार्टी की तरफ़ से कभी कोई गलत शब्द यूज़ नहीं किया जाता।
नहीं हुआ है।
अगर किसी ने किया हो तो आप बताइए।
अरे लड़के हैं, गलतियां हो जाती हैं, अरे कितना गिनाऊं सर, लेकिन लिस्ट बैठूंगी ना सर तो खुद शर्मिंदा हो जाएंगे यहाँ।
हमारे हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष जी ने कभी आज तक
लड़की लड़के हैं, गलतियां हो जाती हैं। अरे छोड़िए, यूपी में देख रहे हैं रेप केसेस कितने बढ़ रहे हैं सर, और उसके बाद आप बात कर रहे हैं।
तो तभी यूपी में बलात्कार तो आज हो रहे हैं, आज की बात करिए आप, आज कितने बलात्कार हो रहे हैं यूपी के अंदर।
किसने बोला था, किसने बोला था, किसने बोला था? निकाल के दिखाऊं, निकाल के दिखाऊं, निकाल के दिखाऊं।
इनके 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 विधायकों को उम्र कैद की सजा हो रही है, इससे भी हमें भूलना नहीं है।
लड़के हैं, गलतियां हो जाती हैं। किसने बोला था, किसने बोला था,
इनके विधायकों के ऊपर बलात्कार के मुकदमे दर्ज हो रहे हैं, विधायकों के ऊपर।
किसने बोला था? चुनाव के वक्त आपके नेता ने किस किस तरह के बयान दिए, निकाल के सुनाऊं,
और सबसे बड़ी बात ये श्वेता जी, सबसे बड़ी बात ये, इनके विधायक दो दो सौ विधायक धरने पे बैठ रहे हैं।
निकाल के सुनाऊं सर।
सबसे सबसे दुख दुख की पीड़ा यह है कि सत्ता पक्ष होते हुए भी दो दो सौ विधायक धरने पे बैठ रहे हैं।
जया प्रदा पे क्या बोला गया था संजीव जी, जया प्रदा पे क्या बोला गया था? अंडर द बेल्ट आप लोग, अंडर द बेल्ट जाकर आप लोग अटैक करते हो, जो भाषा का इस्तेमाल होना ही नहीं चाहिए।
दो दो शर्म की बात तो यह, विपक्ष तो विपक्ष, इनके इनके विधायक भी धरने पे बैठ रहे हैं। यदि
दीपक शंखधर, आरोप लग रहा है क्योंकि यहाँ बीजेपी के कैंडिडेट नहीं बैठे हैं, जब आएंगे लीडर तो उनसे भी पूछूंगी, लेकिन सही में क्या भाषा का स्तर, और खास करके आरएसएस तो माना जाता है सर, राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ का अगर कोई व्यक्ति है तो वो उसे तो ज्यादा ख्याल रखना चाहिए, क्योंकि आप लोग तो झंडा लेके बुलंद करते हैं, दे, देशभक्त तो आप ही लोग हैं, तो ऐसे में तो प्रधानमंत्री को अपनी पद का भी ख्याल रखना चाहिए। जब आप खुद उस पद पर हैं और इस तरह की अगर भाषा का इस्तेमाल करेंगे जो कहीं ना कहीं किसी को ठेस भी पहुंचाती है और उसका कद भी घटाती है, तो आपके ऊपर सवाल उठेंगे। आप देश के प्रधान हैं, आप इस तरह के अगर आप इस तरह की भाषा का इस्तेमाल करेंगे तो फिर आप दूसरे से उम्मीद क्या रखेंगे?
देखिए, ये जिस प्रकार का आप ट्वीट के विषय में हम लोग चर्चा कर रहे हैं और उस, उस विषय को लेकर के हम लोग जो चर्चा कर रहे हैं कि राजनीति का स्तर कितना गिरा है, मैं आपको बताऊं कि ये वास्तविकता में इसे वैचारिक दुर्बलता ही कहा जाएगा कि जब आपको ये नहीं पता कि आप किस पर टिप्पणी कर रहे हैं और किस प्रकार से आप अपना विरोध दर्ज करा रहे हैं।
और कितना गिरेगा?
विरोध दर्ज कराने का वास्तविकता में एक तरीका होता है और उसी प्रकार से विरोध दर्ज कराना चाहिए जो कि वास्तविकता में संवैधानिक हो। एक्चुअल में दिक्कत क्या है, दिक्कत ये पूर्वाग्रहों से ग्रसित है थोड़ा सा, और ये किंगडम डायनेस्टी वाली जो मेंटेलिटी है इससे बाहर नहीं आ पा रहे हैं। उसका रीज़न ये है कि राष्ट्रपति जी ने एक ऑर्डिनेंस पास किया, इन्होंने ऑर्डिनेंस फाड़ दिया।
जब, जबकि ये उस वक्त राष्ट्रीय अध्यक्ष भी नहीं थे अपनी पार्टी के और राष्ट्रीय अध्यक्ष हो भी।
कहाँ चले गए दीपक जी, कहाँ चले गए आप?
मैं मैं आप, मैं इनके पिछले प्रैक्टिकल्स बता रहा हूँ।
नहीं, आप जस्टिफाई कैसे करेंगे? आप जस्टिफाई कैसे करेंगे?
राहुल गांधी जी ने ऑर्डिनेंस फाड़ दिया, तो इस प्रकार की असंवैधानिक गतिविधियाँ जो अनकॉन्स्टिट्यूशनल एक्टिविटीज ये लोग करते रहे हैं।
नहीं, प्रधानमंत्री जिस पद पर बैठे हैं उस पद पर बैठकर, उस पद पर बैठकर हमने भी सुना है, हमने भी सुना है। दीपक जी, मुझे कोट करने के लिए मजबूर मत कीजिए, मैं मजबूर नहीं होना चाहती हूँ कि मैं कोट करूं कि प्रधानमंत्री ने कब कब गरिमा अपनी पार की है उस पद पर रहते हुए।
देखिए, मैं, मैं, नहीं नहीं, मैं कोर्ट, मैं, आप मेरी बात सुनिए। यदि आपने, देखिए आदरणीय श्वेता जी, आदरणीय श्वेता जी, यदि आपने मुझे बोलने का मौका दिया, आप मेरी बात को धैर्यपूर्वक, मैं, मैं कहीं नहीं जा रहा, मैं, मैं आपको, मैं आपको केवल, आप सुनिए श्वेता जी, सुनिए श्वेता जी, मेरी बात को सुनिए।
नहीं तो आप मुद्दे पे बोलिए ना सर, आप कहाँ चले जाते हैं? ऑर्डिनेंस फाड़ दिया। अरे मतलब आपके प्रधानमंत्री ये सर एक बात समझिए, देश का मुखिया प्रधान सेवक अगर वो इस तरह की भाषा का इस्तेमाल करे फिर कैसे आप दूसरों से क्या उम्मीद रखेंगे?
मैं केवल आपको राहुल गांधी जी की वो एक अनकॉन्स्टिट्यूशनल एक्टिविटी बता रहा हूँ जिससे पता चलता है कि वास्तविकता में राजनीति का स्तर गिराने का काम किसने किया।
मैं आपसे प्रधानमंत्री NarendraModi की बात कह रही हूं, क्योंकि आरएसएस का प्रधानमंत्री बताया गया है सर, आप उस पर जवाब दीजिए।
राजनीति का स्तर उस दिन से गिर, गिरना शुरू हुआ जब भारत रत्न जो है खुद से खुद को दिया जाने लगा, जब इस देश के सर्वोच्च सम्मान जो है खुद से खुद को दिए जाने लगे।
देखिए सर, उसके दामन में दाग ज्यादा है, मेरे दामन में दाग कम, इससे आपका दामन जो है साफ नहीं हो जाता।
राजनीति का स्तर तब गिरा था, राजनीति का स्तर तब गिरा था, राजनीति का स्तर वास्तविकता में तब गिरा था जब इस देश में आपातकाल लगाया गया था, इस देश की मीडिया को बाधित कर दिया था, अनुच्छेद 19 का उल्लंघन कर दिया गया था।
बात 2019 की हो रही है और आप चले गए इमरजेंसी के वक्त।
नहीं, मैं राजनीति के स्तर की बात कर रहा हूं, क्योंकि बात राजनीति के, और आज की भी बात कीजिए, यह आए दिन की बात है,
नहीं नहीं, ये तो वही बात हो गई ना सर कि ये तो वही वाली बात हो गई। नहीं नहीं, अब आप 1947, फिर जब हम भारत पाकिस्तान एक था तब पर हम चले जाएं, फिर सर जो बात हो रही है उस पर आप उस पर आइए।
छोड़ दीजिए। मैं आफ्टर, मैं आफ्टर इंडिपेंडेंस बात कर रहा हूं, मैं आजादी के बाद की बात कर रहा हूं, स्वतंत्रता के बाद की बात कर रहा हूं।
आप बताइए कि प्रधानमंत्री जिस पद पर बैठे हैं उस पद की गरिमा का ख्याल उन्हें खुद रखना चाहिए या नहीं चाहिए?
देखिए, किस व्यक्ति को क्या बोलना है इस बात का ख्याल हर व्यक्ति से होना चाहिए, हर व्यक्ति से।
गलती हुई मान लिया, मान लीजिए, नहीं मान लीजिए गलती हुई, प्रधानमंत्री से गलती हुई तो दूसरों को यह गलती नहीं करना चाहिए, मान रहे हैं दीपक शंखधर, मान लीजिए ना,
आपको इस दे, हर व्यक्ति को, इस देश के हर नागरिक को, या इस देश में आकर रहने वाले हर व्यक्ति को भाषा की आजादी है, बोलने की, अभिव्यक्ति की आजादी है, पर वो अभिव्यक्ति किसी दूर दूसरे की स्वतंत्रता बाधित ना करती हो,
मतलब अभिव्यक्ति में आप कुछ भी बोलेंगे, अनपार्लियामेंट्री लैंग्वेज बोलेंगे, दूसरे की स्वतंत्रता बाधित न करते।
दूसरे की गरिमा, दूसरे की गरिमा ना बाधित करती हो।
सर बयान, बयान सुनवाऊं क्या? नहीं दीपक जी, आप क्या चाह रहे हैं कि मैं बयान सुनवाऊं? जब प्रधानमंत्री ने, चाहे वो संसद में हो, ठहाका लगाने पर जिस तरीके से कमेंट किया था, सभी को बैठे यहाँ पता है, सभी को पता है सर किस पात्र का, किस पात्र का जिक्र किया था और एक महिला के लिए जिक्र हुआ था।
नहीं नहीं, मुझे अब ठहाका लगाना, अब ठहाका लगाना, आंखें मारना, चुटकी बजाना, आ, अपनी कुर्सी छोड़ करके आकर के जो है गले मिलना, ये सब तो खैर छोड़िए, अब इन सब पर क्या बातें करें कि आकर के अचानक गले मिलना, आंख मारना, चुटकियां बजाना, ये सब, अब ये राजनीति का गिरता स्तर नहीं है तो फिर पता नहीं क्या है।
आप अपने चुनावी सभा में क्या-क्या बोलते हैं? माफी बोल दीजिए ना सर, इतना बोलने में क्या है कि अगर प्रधानमंत्री अपने पद पर हैं और कहीं उनसे भी इस तरह मानेंगे नहीं ना दीपक जी, मानेंगे नहीं की गलती है।
ऐसे अनेकों उदाहरण हैं जो ये सिद्ध करते हैं।
नहीं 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 दुआ सर, आप नहीं मानेंगे, आप नहीं मानेंगे, आप ये आके आके नहीं कह सकते हैं, आप आगे आके नहीं कह सकते हैं कि नहीं एक स्तर डिसाइड होना चाहिए, सामने वाला कुछ भी बोले हम कम से कम हमें अपने ऊपर संयम रखने की जरूरत है।
ये, ये, ये मेंटालिटी ऑफ किंगडम डायनेस्टी है, ये जो
आप नहीं बोलेंगे ये।
ये नहीं, संयम, संयम तो हर किसी को रखना चाहिए।
ऐसे तो इनको खुश होना चाहिए श्वेता जी, एक मिनट, कि वो आरएसएस के प्रधानमंत्री बोले हैं, इनको तो खुश होना चाहिए।
वही वही तो मैं पूछ रही हूँ सर कि जवाब तो इसीलिए इनको देना कि आरएसएस के
हाँ, इनको क्या आपत्ति है आरएसएस के प्रधानमंत्री के नाम?
आर एस
प्रधानमंत्री कहा जा रहा है।
आपत्ति तो हम आपको हो गए कि क्यों आरएसएस के ही प्रधानमंत्री उन्होंने कहा,
नहीं नहीं, आर
नहीं तो
इन्हें तो खुश होना चाहिए।
इस देश का, इस देश का, इस दे, इस दे, इस देश का प्रधानमंत्री सभी, पूरे देश का प्रधानमंत्री होता है, किसी संगठन का प्रधानमंत्री नहीं होता।
शायद शायद दीपक जी इसीलिए तो डिफेंड कर रहे हैं, शायद इसीलिए डिफेंड कर रहे हैं। ये छाती आज गर्व से चौड़ी होगी कि राहुल गांधी ने मान लिया, नहीं तो आप इसे अच्छा मान रहे हैं ना सर।
नहीं नहीं, आप इसको देखिए, इस देश का प्रधानमंत्री जो भी कोई संवैधानिक दायित्व है या संवैधानिक कोई अधिकार है या संवैधानिक कोई कर्तव्य है या कोई भी गवर्नमेंट की पॉलिसी है, वो सभी के लिए होती है, किसी व्यक्ति विशेष या संगठन विशेष के लिए होती नहीं है।
दीपक शंकर
ऐसा अगर हुआ तो उदाहरण बताइए कोई।
क्या बात कर रहे हैं दीपक जी, गोलमोल गोलमोल।
अब ये राहुल गांधी जी हैं जो इन्हें, मैं गोलमोल नहीं, आप मुझे बताइए।
या तो देखिए आप कह दीजिए कि हमें गर्व है कि आरएसएस के प्रधानमंत्री बोला हाँ हमने एक देश को प्रधानमंत्री दिया, या तो डंके की चोट पे कहिए।
असल में मैंने आपसे कहा ना, ये मैं, या आप सुनिए, ये जलेबी की तरह नहीं, ये मेंटालिटी ऑफ किंगडम डायनेस्टी है कि ये राष्ट्रपति प्रधानमंत्री सब अपने घर में ही समझते हैं।
ये ना गोल गोल जलेबी की तरह बात को मत घुमाइए सर। आज आप सारी इतिहास, सारी हिस्ट्री 1947 से लेके आप इमरजेंसी से लेके और डायनेस्टी से लेके सब कुछ कह देंगे, लेकिन ये नहीं मानेंगे कि मर्यादा का ख्याल हर पार्टी के हर व्यक्ति को रखना चाहिए जो संसद में या विधानसभा में रहता है।
मैं, मैं, मैं सैंतालीस तक गया ही नहीं, मैं, मैं सैंतालीस गया ही नहीं, मैं 2011-12 की बात कर रहा हूं, मैं सैंतालीस नहीं गया, मैं इसी दशक की बात कर रहा हूं, इस दशक के प्रारंभ की बात कर रहा हूं, मैं सैंतालीस नहीं गया।
और ये जो गिरता स्तर है इसे कहीं ना कहीं पूर्ण विराम लगाना जरूरी है।
श्वेता जी,
अनिल मिश्रा जी, नहीं आप, आप जवाब नहीं दे रहे हैं। अनिल मिश्रा जी, क्या लगता है, जो सवाल मेरा प्रेम जी से था वही मैं आपसे पूछना चाहूंगी। जिस तरीके से डिटेंशन सेंटर की बात उठाई गई और जो अभी माहौल बन रखा है डिटेंशन सेंटर को लेकर, सभी पार्टियों को टेंशन हो रही है और ये आज का मुद्दा नहीं है डिटेंशन सेंटर की अगर बात कर ले उस पर भी मैं आऊंगी, लेकिन आप मुद्दे से भटक गए। सिर्फ आपने जो कैप्शन लिखा उस कैप्शन ने ध्यान भटका दिया कि आप इस तरह की भाषा का प्रयोग नहीं कर सकते। तो क्या राहुल गांधी को इतना सेंस नहीं होना चाहिए, इतना सोचना नहीं चाहिए कि अगर आप जिस चीज को देश की जनता के सामने रख रहे हैं उस, वो एक गंभीर मुद्दा है, तो अगर देश की जनता उसे सही तरीके से समझे, जाने, तो उसके लिए मुझे किस तरह की भाषा का प्रयोग करना है, इतनी भी उनमें अभी मैच्योरिटी नहीं आई है क्या?
देखिए, हम लोग गलत मुद्दे पर बात कर रहे हैं, गलत समय पर बात कर रहे हैं, हमें थोड़ा सा ध्यान देना पड़ेगा। अगर हम आज राजनीतिक नैतिकता, राजनीति की नैतिकता या सुचिता की बात करते हैं तो शायद हमसे बड़ा कोई एक शब्द है बेवकूफ़ या मूर्ख, हम आप जनता की श्रेणी में आते हैं। इन राजनीतिक पार्टी या राजनेताओं के बारे में बात करके और उनसे नैतिकता और सुचिता की बात की अगर उम्मीद की जाती है तो शायद मैं नहीं समझता इससे ज़्यादा वर्तमान परिस्थितियों में बता रहा हूं कि शायद इससे ज़्यादा कोई कोरी एक कल्पना की जा सकती है। आप ध्यान दीजिए, यहाँ दो तीन राजनीतिक पार्टी के प्रवक्ता अभी बोल चुके हैं, एक संघ विचारक जो कि कोई राजनीतिक पार्टी के नहीं है, लेकिन देखिए वो संघ विचारक है, कितना रिस्पेक्ट है उनका, और संघ जाना जाता है डिसिप्लिन के लिए, सुचिता के लिए, नैतिकता के लिए, और भाषा वाणी इन सब पे तो जाना ही जाता है। लेकिन अगर आप ध्यान दें, मैं आपसे एक प्रश्न पूछता हूं, कौन है राहुल गांधी? क्या औचित्य है उनका इस देश में? है कोई जवाब इसका? सिर्फ इतना कि कांग्रेस के अध्यक्ष रह चुके हैं।
मैं उसके आगे आपको बताता हूं। अभी हमारे सपा के भाई बैठे थे, बुरा ना माने, मैं किसी को व्यक्तिगत नहीं बोलूंगा, लेकिन उन्होंने भी देखिए किस किस तरह की बातें, सबको केवल अपने को डिफेंड करना है। उन्होंने जो बातें कही वो रामायण की थी, गीता थी, रामचरितमानस थी, लेकिन बाकी जो बोल रहे हैं सो लंका दहन की बात कर रहे हैं। आप इस पर ध्यान दीजिए। आप अभी संघ विचारक साहब सैंतालीस से लेके और कहां कहां इमरजेंसी चले गए, आप सुन लें, आप मेरे, अरे मैं आपको तीन,
मैंने इसी दशक की बात की है। अनिल मिश्रा जी, आदरणीय आदरणीय मिश्रा जी, मैंने केवल इसी दशक की बात की है।
मैं आपको दस दिन के अंदर की बात बता रहा हूं, आप तो अभी इमरजेंसी और वहां दशक पे बात कर रहे हैं। एक प्रदेश का मुख्यमंत्री जब हमारे यहां किसी भी प्रकार के आंदोलन हो रहे हैं, उसमें हिंसा होती है तो उसकी वर्डिंग क्या होती है? बदला लिया जाएगा।
जी हाँ,
कहीं से नैतिकता दिखती है? हमारे देश के प्रधानमंत्री चुनावी रैली में खड़े होकर कहते हैं कि वो जो दंगा कर रहे हैं उनके पोशाक से ही पहचान में आ रहा है ये कौन है। उससे बड़ी बात, पूरी सरकार या जो आज ये मुद्दा बना के बैठी है, मैं किसी का पक्ष नहीं ले रहा हूं, लेकिन आप ध्यान दें कि हिंसा हुई, बिल्कुल गलत हुई, इसका सब कहते हैं, वो सत्ता पक्ष भी कह रहा है, विपक्ष भी कह रहा है, लेकिन उनतालीस परसेंट वोट पाने वाली ये सरकार जिसके अगेंस्ट इकसठ परसेंट वोट पड़े हैं, वो डंके की चोट पर 130 अरब करोड़ की जनता हमारे साथ खड़ी है। चुनिंदा ये दंगाई और ये उपद्रवी हैं जो आंदोलन सड़क पर कर रहे हैं। ये शब्दों का प्रयोग कहीं से सही है? क्या इमरजेंसी जैसी हालात जिसका इन्होंने भी उदाहरण दिया है, अगर इमरजेंसी का सड़क पर उतरकर विरोध न किया गया होता, सड़क पर प्रदर्शन न किए गए होते, तो क्या इमरजेंसी हटती? उसी इमरजेंसी में सड़क पर उतरकर विरोध प्रदर्शन करने वाले आज सत्ता में बैठे हुए हैं। लेकिन आज अगर उनके किसी कानून के, वो सही है गलत है, ये बहस का बाद में बात पर, पर चलेगा, लेकिन अगर आप दीपक शंखधर जी, दीपक शंखधर जी, दी,
तो विरोध का अर्थ यह है क्या कि आप आप सरकारी संपत्तियों को जला देंगे, आप संपत्तियों को नष्ट कर देंगे। आदरणीय मिश्रा जी, आप एक वरिष्ठ पत्रकार हैं, मैं आपसे पूछना चाहता हूं, क्या आप सड़कों को तोड़ेंगे क्या? आप पुलों को तोड़ेंगे क्या? आप
अरे जब आप
दीपक शंख,
बसों को
जब आप विपक्ष
दीपक
जलाएंगे क्या?
में थे तो आपने क्या किया था?
आप मुझे बताइए ना।
दीपक शंखधर जी, मैं किसी, मैं किसी
विरोध दर्ज मैंने एक्सेप्ट किया,
दीपक जी, जब आप विपक्ष में बैठे थे तब आपने
राजनीतिक पार्टी से नहीं हूं।
विरोध दर्ज करने का भी एक तरीका है,
क्या किया था? आप घर में बैठे थे।
दीपक शंखधर जी, दीपक शंखधर जी, मैं किसी राजनीतिक पार्टी से नहीं हूं और ना मेरा आपका विरोध है।
विरोध दर्ज करने का एक तरीका है, विरोध को विरोध की तरह दर्ज कराइए। मैं, मैं भी,
मैं सबको बोल रहा हूं, उसमें आपको भी ले रहा हूं।
मैं भी
कारण बता देता हूं, अगर आप सुनना चाहते हैं, आप बहस करना चाहते हैं। अभी हरियाणा में जब आरक्षण विरोध हुआ था, इससे कितने बड़े जुर्म वहां किए गए थे, इससे ज्यादा अग्निकांड हुआ था। कहां थी आपकी आरएसएस विचारधारा? एक शब्द अगर आपकी पार्टी ने बोला हो, एक शब्द आपके भागवत से लेके बोला हो, तो आप बताइए।
तो मुझे आप बताइए कि आरएसएस ने, आप यदि मुझे आप बताइए, राष्ट्रीय, आप मुझे बताइए, राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ ने कब इनको डिफेंड किया है?
आज मैं आप ही की बात बता देता हूं, आज का ही मैं खबर बता रहा हूं, आरएसएस के प्रमुख मोहन भागवत, सुन लें, सुन ले शंखधर जी, जब आप सुनना चाहते हैं तो सुन लें।
इस प्रकार के दंगों को कब डिफेंड किया है? आप मुझे बताइए ना कि आरएसएस ने कब इन दंगों को डिफेंड किया है?
आरएसएस के प्रमुख मोहन भागवत जी आज बयान देते हैं कि पूरे, आप प्लीज, प्लीज आप सुने, आप अपनी बारी में
आप मुझे बताइए कब डिफेंड किया है?
नहीं, ये ये तो ये अनिल अनिल जी, ये ये आपने आपने जितनी बातें कही ना उसमें एक बात तो जो प्रेम कुमार जी से भी सटीक बैठती है, उन्होंने भी यही कहा कि डिफेंड करने के लिए सब डिफेंड करते हैं, लेकिन किसी को ये ध्यान नहीं रहता है रहता है कि हमें
बोलें, आप अपनी बारी में बोलें। नहीं, सबको ध्यान है।
इस देश में
श्वेता जी, श्वेता जी,
हमें अपना हमें
दंगों को कोई डिफेंड नहीं
इस
हमारे लिए क्या
करता।
श्वेता जी इस गलतफहमी में न
मर्यादा है। एक खुद
इस देश में
रहिए।
एक खुद को
यदि दंगों को कोई डिफेंड करता है तो वो अलगाववादी संगठन, आतंकवादी संगठन, जिन्होंने
श्वेता जी, इस गलतफहमी मत रहिए, सबको ध्यान है।
या तो या तो सर कह
अलगाववाद को पोषित किया, जिन्होंने
कृपया चिल्लाइए,
सकते हैं
आतंकवाद को
कृपया
स्ट्रैटेजी
पोषित किया।
चिल्लाइए नहीं भाई।
स्ट्रैटेजी के तहत इस तरह की बातें कही जाती हैं कि जब आपको कहीं ना कहीं और दिशा देनी हो, अपनी बातों को किसी और ले जाना हो या अपनी बातों को कहना हो, लेकिन आप कह नहीं पा रहे हैं, तो कई बार ऐसा होता है उप्स मैंने गलती कर दी।
देखिए देखिए,
ये एक तरीका भी होता है, ये तरीका भी होता है।
नहीं, आप सुन ले, आप बात समझ लें। देखिए, ये कंफ्यूजन जनता का दूर करना है और हम पत्रकारों को भी अब ये नहीं बोलना है कि ये देखते नहीं है, समझते, ये सब समझते हैं, लेकिन इनकी जो राजनीतिक नैतिकता है, इनकी जो राजनीतिक सुचिता है, वो अब उस दायरे में नहीं आती जिस दायरे में हम जनता उम्मीद करते हैं।
नए गेस्ट हमारे साथ जुड़े हैं बीजेपी के दिनेश सिंह और कांग्रेस से संजय गौतम हमारे साथ स्टूडियो में जुड़ चुके हैं। हालाँकि इन्हें थोड़ा जल्दी आना था लेकिन लेट हो गए। आती हूँ सबसे पहले आऊँगी दिनेश जी आपके पास, जिस तरह की भाषा का इस्तेमाल किया है, और संजय जी आपसे भी जवाब लूँगी, लेकिन क्योंकि डॉक्टर दुआ आप, आपके पास हम बातचीत कर रहे थे और आपकी बात पूरी नहीं हो पाई थी। अनिल मिश्रा जी ने जो बात रखी थी ब्रेक पर जाने से पहले कि जिस तरीके से इन्हें ज्ञान तो होता है कि इन्हें ये क्या कह रहे हैं, लेकिन शायद जानबूझकर इस तरह की भाषा का इस्तेमाल अब होने लगा। आपकी राजनीति यही हो गई है।
बिल्कुल बिल्कुल सही कह रहे हैं आप, बिल्कुल सही कह रहे हैं। इन्हें ज्ञान होता है, इनके बड़े एक्सपर्ट्स इनके साथ होते हैं, सलाहकार होते हैं। राहुल जी में थोड़ी परिपक्वता की कमी है और वो कहीं जोश में वो वोट बैंक की बात करते हैं, चेयर्स की बात करते हैं, देशभक्ति तो किसी लीडर्स में है नहीं। लेकिन सबसे बड़ी समस्या ये है कि हमारे देश के प्रधानमंत्री, आदरणीय प्रधानमंत्री जिनको 130 करोड़ की आबादी सुनती है, देखती है और जो वो कहते हैं अक्षरशः उनको मानती है, और देश के प्रधानमंत्री एक जगह नहीं कई जगह लगातार वो झूठ बोलते हैं, तो उस पर बवाल होना ज़रूरी है।
जी।
हमें मनसा देखने की ज़रूरत है कि अ, हमारे राहुल गांधी या दूसरे लीडर या दूसरे पार्टी के लोगों ने वो क्या कह रहे हैं। यहाँ पे डिटेंशन की बात है, तो जहाँ हमारे देश के प्रधानमंत्री कहते हैं कि भाई हमने कोई डिटेंशन बनाया ही नहीं, हमने किसी को ऐसा रखा ही नहीं, तो वहाँ पे अगर वो जिस तरीके से भी बात कर रहे हैं, राहुल जी बात कर रहे हैं या कोई भी बात कर रहे हैं, तो वो अपनी उनकी मंशा क्या है ये ज़रूरी है। तो देश के प्रधानमंत्री अगर झूठ बोल रहे हैं, उनको जो है वोट बैंक की बात कर रहे हैं, उनमें देशभक्ति नहीं झलकता है, तो बड़ा अफसोस आता है। और ऐसी हालत में मैं किसी एक को दोष देना नहीं चाहूँगा।
जी। दिनेश जी सुन रहे हैं,
जी बिल्कुल सुन रहा हूँ।
तो उस हालत में हमारे देश के प्रधानमंत्री को
झूठ कहा है प्रधानमंत्री ने?
अभी अब आएँगे, हम बीच में बोलने की आदत नहीं है।
सोचना चाहिए। हमारे जो होम मिनिस्टर हैं वो वो कुछ कहते हैं,
नहीं नहीं, तो अब तो आरोप लगा रहे हैं डॉक्टर दुआ, आप चलिए जवाब दे दीजिए, जवाब दे
हाँ तो इसीलिए वो अब आप हमसे पूछेंगे तो हम जवाब देंगे।
हमारे देश के हमारे देश के होम मिनिस्टर कुछ कहते हैं, हमारे देश के प्रधानमंत्री कुछ कहते हैं, तो कंफ्यूजन होता है।
दीजिए। जी हाँ, कंफ्यूजन है, पूरी तरह से कंफ्यूजन है। तो अब सवाल यही उठता है, भ्रम कौन फैला रहा है?
तो पब्लिक जो है, एक आम आदमी ठगा सा महसूस करता है कि मैं किसे प्रधानमंत्री मानो, चाहे अमित शाह को प्रधानमंत्री मानो या NarendraModi जी को मानो।
आप बताइए सर। अरे सर, आप एक नई डिबेट छोड़ छेड़ देंगे यहाँ से, अगर इस तरीके की बातें
जी।
तो ये ये
दुआ
निकलेंगी ना तो
जो है मेरा,
जी जवाब, श्वेता जी जवाब दूँ?
एक और मुद्दा मिल जाएगा। चलो मुद्दे पर आ जाए। कौन भ्रम फैला रहा है दिनेश जी?
जी बहुत देख असल श्वेता जी असल में क्या है कि मेरी बीच में थोड़ी सी बोलने की आदत नहीं है, इसलिए दुआ जी से भी प्रार्थना मैं दुआ ही कर सकता हूँ दुआ जी के लिए कि देखिए जिसका जैसा चश्मा होता है ना, दुनिया उसको ऐसे नजर आती है।
झूठ बोल रहे हैं प्रधानमंत्री या फिर अमित शाह?
अगर अब भी इनको समझ में नहीं आ रहा है प्रधानमंत्री कौन है, गृह मंत्री कौन है, तो हमको लगता है इनको भी उन्हीं राहुल गांधी के ताजा की कैटेगरी में रखना चाहिए। दुआ जी ने एक चीज ये कही, जो उन्होंने जहां से बात स्टार्ट की, मैं वहीं से एक एक शब्दों का जवाब दे रहा हूं। आपने कहा कि नेता सब कुछ जानते हैं और जानते हुए इस तरह की बात करते हैं। श्वेता जी, अगर आप अनजाने कोई बात कर रहे हैं तब तो उसको गलती कहते हैं, लेकिन अगर जानबूझकर आप गलती करते हैं तो भूल नहीं होती, वो अपराध होता है। और ये अपराध राहुल गांधी एक बार नहीं है, ये अपराध राहुल गांधी बार बार कर रहे हैं और उसकी सजा भी उनको मिल रही है।
नहीं, भ्रम कौन फैला रहा है?
और कहने शब्दों का अभाव नहीं, बिल्कुल है, इनके पास कांग्रेस पार्टी के सारे नेताओं के पास शब्दों का अभाव है और कोई संस्कार होता है। श्वेता जी, हमारा आपका भी संस्कार है, परिवार से आता है, माँ बाप से आता है, नहीं ये संस्कार है, एक संस्कार है देश के प्रधानमंत्री के लिए, देश के प्रधानमंत्री, बिल्कुल, वो सिर्फ भाजपा के प्रधानमंत्री नहीं है, देश के प्रधानमंत्री हैं।
नहीं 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 नहीं, एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट दिनेश जी, आपके आने के पहले ये डिस्कशन हो चुका है। बिल्कुल होना चाहिए, बिल्कुल होना चाहिए। अमर्यादित भाषा हम बार बार कह रहे हैं, हम बार बार कह रहे हैं दिनेश जी, लेकिन आवाज ऊंची करने से बात आपकी सही नहीं हो जाएगी जब प्रधानमंत्री खुद ऐसी भाषा का इस्तेमाल करें।
कौन सी भाषा का?
खुद यहाँ आपके पहले, आपके पहले संसद में बोला सर, संसद में
हम प्रधानमंत्री जी ने कौन से ऐसे भाषा का इस्तेमाल किया, मुझे श्वेता जी बताइए। नहीं, कौन सी
उन्होंने स्टेटमेंट
बोला,
ऐसा भाषा है बताइए ना,
गलत दिया है, स्टेटमेंट गलत दिया है,
रैली के दौरान बोला,
नहीं बताइए ना कौन सा भाषा है।
सबसे बड़ी बात
संसद में कहा, इनकी हंसी याद दिलाती है।
अरे कौन सा भाषा, कौन सी भाषा, ऐसे कहने से नहीं, नहीं कौन सी भाषा, कौन सी भाषा, मैं अभी गिराइएगा प्रेम जी।
अरे बोला तो इनकी हंसी याद दिलाती है। आ, किस कैरेक्टर रामायण के किस, क्या बात कर रहे हैं,
देखिए मैं ये कह रहा हूं, भारतीय जिसकी वो बात कर रहे हैं आरएसएस की, इसलिए कि हमारा मात्र
क्या बात कर रहे हैं सर? पोशाक से पहचानो, पोशाक से पहचानो कौन क्या है। इस तरह आप किस पद पर हैं, आप किस पद पर हैं, इसका ख्याल कौन रखेगा?
श्वेता जी
आप देश के मुखिया हैं, आप देश के मुखिया हैं।
नहीं, आप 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 पत्थर मारेंगे, आप कपड़े पहन के पत्थर मारेंगे तो आपकी पहचान नहीं होगी, आपकी पहचान नहीं होगी, बिल्कुल पहचान हो रही है। और वही पहचान जब श्वेता जी, नहीं श्वेता जी
ये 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 क्या देश का मुखिया ऐसा बोले तो अच्छा लगता है सर? आप ये बात कहेंगे सर?
हो गई बात, श्वेता जी अगर दो चार प्रश्न एक साथ पूछना तो पूछ लिया करिए,
सर फुटेज, सीसीटीवी फुटेज के आधार पर ढूंढा जा रहा है। कभी मीडिया ने सवाल उठाया कि सीसीटीवी के आधार पर क्यों ढूंढ रहे हो? अब वो स्वेटर पहनकर मारे, वो टोपी पहनकर मारे, वो मफलर पहनकर मारे, अगर पहचान हो रही है तो तरीका है, आप तरीके से बोलते ना उस बात को कि उपद्रवियों की पहचान की जाएगी, पोशाक से पहचानो। ये कि, किस तरह का, किस वर्ग में बांटना चाह रहे हैं, ये ये होना चाहिए क्या?
हो गया अब सवाल हो गया। बीच में मैं तो सवाल पूछना और एक पूछ लीजिए।
चलिए बोलिए, बोलिए, नहीं बोलिए।
मैं ये कह रहा हूं कि बिल्कुल जब आप टोपी लगा के नहीं, कुछ लोग तो वहां पर गेरुआ वस्त्र धारण कर भी पत्थर उठा लेते हैं बहुरूपिये। अभी जब उनकी पहचान होने लगी, जब उनके पोस्टर चिपकाए जाने लगे तो लोग दाढ़ और दाढ़ी और बाल कटवाने लगे हैं। आपको पता होना चाहिए श्वेता जी, भारतीय जनता पार्टी एक संस्कारित पार्टी है,
चलिए, भ्रम कौन फैला रहा है?
नहीं नहीं
हमारे यहाँ तहजीब है, हमारे यहाँ संस्कार है, कैसे भाषाओं का इस्तेमाल किया जाता है हमको सिखाया जाता है, हमारे यहाँ प्रशिक्षण की पद्धति है।
संस्कार दिखते हैं सर, दिखते हैं, दिखते हैं, दिखते हैं,
बाकी किस पार्टी में है, किस पार्टी में प्रशिक्षण की पद्धति है?
दिखते हैं सर। अभी अभी तमाम तमाम गेस्ट बैठे, सबने सबने एग्जाम्पल दे दिया, आप थे नहीं।
और एक बात आपके वही राहुल गांधी हैं जो नए नए भाषा के इजाद करते हैं, वो पिचहत्तीस शब्द का इस्तेमाल करते हैं, वो ढाई हजार पांच सौ शब्द का इस्तेमाल करते हैं।
अरे आप आपके लिए तो राहुल गांधी एज अ गिफ्ट हो जाते हैं सर।
ये उनकी परिपक्वता है। वो एक पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष रहे। नहीं, आप तुलना मत करिए।
दिनेश जी, आप तो खुश होना
राहुल गांधी
दिनेश जी मजबूरी में बोलना पड़ेगा
चाहिए कि राहुल गांधी जिस मुद्दे को
गांधी की और मोदी की तुलना
बीच में।
उठाना चाहते थे वो
ज़मीन
आप बैठे हुए झूठ बोल
मुद्दा नहीं उठा
और आसमान की
रहे हो।
और
तुलना है श्वेता जी।
आप बैठे
मुद्दा कहीं और घूम गया।
आप राहुल गांधी की तुलना
हुए झूठ बोल रहे हो यहाँ। कि आपकी
दिनेश जी,
मोदी जी से करेंगे।
आपकी पार्टी, दिनेश जी बोलना पड़ेगा।
नहीं, क्यों नहीं गलत बात? आप गलत कह रहा हूँ। राहुल गांधी की तुलना,
डिटेंशन है या नहीं, ये पहले बात
बोलना पड़ेगा, आप किसी को, आप किसी को गाली दे सकते हो, आप किसी को चोर कह सकते हो, आपको ये अधिकार दिया हुआ है।
राहुल गांधी की तुलना आप मोदी जी से करेंगे। मोदी जी से, ये देखिए देखिए, आपने किससे पूछा? श्वेता जी, मैं सुन रहा था, ये देखिए ये देखिए ये देखिए ये देखिए ये देखिए, ये आपका संस्कार है।
आप आप बैठे हुए यही झूठ बोल रहे हो कि आपकी संस्कारिक पार्टी है। अरे भाई, इतना झूठ मत बोलो।
आपसे पूछा उन्होंने, ये तू तो ये सब सब्ज़ी बेच रहे हैं क्या?
आप इतना आप इतना झूठ, आप इतना ज़्यादा
नहीं, ये सब्ज़ी मंडी है क्या? ये गाजीपुर की सब्ज़ी मंडी है। अरे अब सुना ना आपको,
अरे चलिए मेरे सवाल का
प्रधानमंत्री
सुना ना
जवाब दीजिएगा ना,
जी भी तेज
आपको।
मेरे
बोल रहे हैं,
तू तू मैं मैं
सवाल का जवाब
आप भी तेज बोल
ये कौन
दीजिएगा ना,
रहे हैं, आप भी तेज
सी बात है? अपने समय पे बात रखिए ना।
मेरे सवाल का जवाब दीजिए दिनेश
बोल रहे हैं। तेज
अभी तक आप बोल रहे थे,
जी, दिनेश
बोलने से सही नहीं हो
मैं नहीं था।
जी,
सकता।
नहीं, मैं अपनी समय पे बोला ना तो तय कर लीजिए।
आप संस्कारिक कैसे हो सकते हैं? किसी किसी मुख्यमंत्री को आप गाली दोगे, किसी देश के प्रधान, आप आप ही भारतीय जनता पार्टी के लोग मनमोहन सिंह जी को कहते थे कि
चलिए चलिए मैं तू तू मैं मैं करूँगा। चलिए, किसी की आवाज़ नहीं जाएगी, किसी की आवाज़ नहीं। अरे आप सुन सुन लेते फिर बोलते। ये कमी
अरे दिनेश जी
सोनिया गांधी चलाती है, तब तब तो बोलते थे आप।
है, ये चरित्र में कमी है, इसी को संस्कार कहते हैं श्वेता जी।
अगर हमारे दुआ जी ने बोल दिया तो आप इस पर आपत्ति उठा रहे हो।
ये अंतर है। तो आप दुआ जी की जगह आप ही बंद बैठ जाइए। दुआ जी ने तो बहुत अच्छी बात कही।
अरे भाई लड़ो मत दिनेश जी, लड़ो मत, लड़ने नहीं आए हैं आप, सबसे लड़ रहे हो सही बातों पे।
नहीं, दुआ जी की बातों को पैच करने के लिए बैठे हैं। आप दुआ जी के प्रवक्ता हैं। नहीं, दुआ जी के प्रवक्ता हैं आप।
सही बात, देखिए देखिए,
नहीं, दुआ जी के प्रवक्ता
हो गया, हो गया, हो गया, हो गया।
आप
हैं, बता दीजिए।
चलिए संजीव जी,
गलत बोलोगे तो बिल्कुल रोकेंगे,
नहीं, क्यों?
संजीव जी एक मिनट, दिनेश जी मेरे
जी, नहीं,
गलत बोलोगे तो रोकेंगे,
सवाल का जवाब देंगे ना, एक मिनट संजीव
ना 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 ना, आप हरिश्चंद्र हैं, आप
अगर
जी, एक मिनट,
सही,
हम गलत बोले
एक
आप
तो हमको रोको।
मिनट, एक मिनट, डिबेट कहीं और जा रही है, प्लीज।
हरिश्चंद्र के बाद पैदा हुए हैं। जी,
दिनेश जी आप इस, इस सवाल का जवाब दीजिए।
सब्जेक्ट से बाहर जाए।
राहुल गांधी ने तो भाषा का जो इस्तेमाल किया, अब जो मुद्दा उठाया वो मुद्दा डाइवर्ट हो गया। आपको तो खुश होना चाहिए कि मुद्दा जो उठाया था डिटेंशन का टेंशन, ये भ्रम कौन फैला रहा है सर?
नहीं,
प्रधानमंत्री कुछ कहते हैं, अमित शाह कुछ कहते हैं, आंकड़े कुछ कहते हैं। कितने सेंटर हैं सर, कितने सेंटर हैं आप बता दीजिए अगर आपको जानकारी हो।
हाँ बिल्कुल। अब देखिए मुद्दे
कितने सेंटर हैं, कितने बन रहे हैं, कितने के लिए फंड दिया जा चुका है, चलिए जरा बता दीजिए, इसका, इसका जवाब दे दीजिए।
सुन लीजिए श्वेता जी, यही है मूल बात। भारतीय जनता पार्टी कभी मुद्दे सो कि राहुल गांधी ने ये कह दिया हमारे लिए खुशखबरी है। अरे राहुल गांधी के कहने से भारतीय जनता पार्टी को कौन सी खुशखबरी है?
बताएँगे नहीं,
मुद्दा दब जाता है ना सर,
या कांग्रेस के किसी
वो नहीं
मुद्दा दब जाता
नेता से कहने हम
बताएँगे जो
है, मुद्दा दब
मुद्दा पे
चिंता हम नहीं
जाता है,
बात कीजिए ना
करते हैं हमेशा।
मुद्दे पे बात नहीं
मुद्दा दब जाता
आप आप जो
करोगे दिनेश
है।
है किसने क्या कहा,
जी। जो श्वेता जी ने पूछा उसके
ये सबसे
पाकिस्तान ने क्या कहा, उसको
बारे में बताइए आप।
बड़ी समस्या यही है कि जैसे हम बोल रहे, आप सबने बोला, मैंने बीच में एक शब्द बोला
कहाँ ले जा रहे हैं आप?
दिनेश जी मेरे सवाल का जवाब
या
आप थे ही नहीं,
दीजिए,
तो नहीं तय कर लीजिए,
आप
दिनेश जी मेरे सवाल का
आप
थे ही नहीं आप।
जवाब दीजिए, दिनेश जी मेरे
एंकर आप बन जाइए, श्वेता जी को हटा दीजिए, आप एंकर हो
देखिए
सवाल का जवाब
जाइए ना,
देखिए, तेज
दीजिए।
आप डिबेट को चलाइए, आप तय
तेज
एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, भ्रम कौन फैला रहा है इस पर जवाब दे दीजिए, मुझे और भी लोगों से पूछना होगा सर, पहले आप जवाब दीजिए, भ्रम कौन फैला रहा है,
करेंगे क्या? आप तय करेंगे हमको क्या बोलना है? आप मेरे मुंह पे अपनी जबान देंगे जी। इसलिए मैं कह रहा हूं कोई भ्रम नहीं। माननीय मोदी जी ने भी जो कहा वो भी सही कहा, माननीय अमित शाह जी ने कहा वो भी।
क्या कहा?
आपके समझने का फर्क है।
हाँ बताइए, समझा दीजिए सर, समझा दीजिए, यहां बैठे हम लोग सब मूर्ख हैं, आप समझा दीजिए
आपने कहा कि डिटेंशन सेंटर, अरे जो आपके नहीं, इसलिए कि जो आपके समय में हर देश का अपना डिटेंशन सेंटर होता है कि नहीं?
जी।
आप सर उठा के चले जाइए अमेरिका में, चले जाइए पाकिस्तान।
लेकिन आपने कहा कि है नहीं, हमने खोला नहीं।
आपने आपने जो बना रखे तो कोई हमने नया नहीं बना किया है, कोई हमने नया नहीं तैयार किया है।
अरे दिनेश जी गला क्यों फाड़ रहे हैं? अरे दिनेश जी, दिनेश जी आराम से बोलिए ना, सब समझ रहे हैं, चाहे समझा दीजिए।
नहीं, इसलिए श्वेता जी
ये धमकाने आए हैं डिबेट में,
प्रधानमंत्री का बयान,
बिल्कुल
सरकार में है ये कुछ भी
अमित शाह का बयान, और ये जो
बिल्कुल एक ही बयान है,
कह सकते हैं।
मैं लेके बैठी हूँ, नहीं नहीं, ये जो मैं लेकर बैठी हूँ सर
बिल्कुल एक ही बयान है, कोई अंतर नहीं है।
देश का
आंकड़े हैं
हाँ
प्रधानमंत्री गए,
जी, किशन रेड्डी ने
हाँ
जो देश का
जो कहा है,
बिल्कुल,
प्रधानमंत्री है उसको
कितने सेंटर बताए
हाँ
पता ही नहीं है कि
हैं, ये
नहीं बिल्कुल, हाँ
डिटेंशन सेंटर है नहीं।
जो आंकड़े हैं सर वो भी लेके बैठी हूं कि ये 46 करोड़ 46.4 One crore in order to construct this compound.
हाँ हाँ हाँ
ये ये जो वीडियो ट्वीट किया है उसी का है।
हाँ।
इसमें होम मिनिस्ट्री की तरफ़ से 2018 में सैंक्शन हुआ है ये अमाउंट।
बिल्कुल। हाँ।
तो ये अमाउंट किसके लिए दिया गया है?
हाँ तो तो बना कहाँ? प्रधानमंत्री जी ने यही तो कहा, अगर अमाउंट सैंक्शन हो गया तो डिटेंशन सेंटर बन गया।
बन रहा है सर। ये तो ये तो माटिया का बात कर रही हूँ सर।
गजब।
और ये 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 छह सेंटर, ये छह सेंटर।
नहीं नहीं अरे श्वेता जी, इतना तो कॉमन सेंस होना चाहिए।
माटिया में
अरे सर ये छह सेंटर के बारे में
नहीं, हम तो
ऑलरेडी बना हुआ है।
बताइए ना, ये लोकसभा का है सर।
बता तो रहे हैं, हम तो बता रहे हैं।
ये लो जी किशन रेड्डी ने ये बात बताई है, साइट बता दे रही हूँ सर, चले जाइए देख लीजिए।
नहीं, अरे हम कहाँ कह रहे हैं कि नहीं बताई, उन्होंने गलत बताया, हमने कहा क्या?
Assam में है ना सर, है ना? अमित शाह कह रहे एक है सर।
अरे आप ही कह रहे हो श्वेता जी, आप ही वही
प्लीज
अरे दिनेश जी इतना
बात कर रहे हैं, आप ही वही
सर प्लीज
तेज तेज क्यों बोल
कंफ्यूज कर रहे हैं,
कोई नहीं कोई नहीं।
रहे हो? थोड़ा आराम से।
आप ही वही कंफ्यूजन क्रिएट कर रहे हो।
उनकी आदत है।
आप समझा दीजिए,
अभी तक तो कांग्रेस
नहीं तो
आप समझा दीजिए,
पार्टी ही
आदत तो हमें
नहीं
कंफ्यूज थी।
बहुत है।
आप समझा दीजिए जी
मैं समझा रहा हूं, हर देश में अपने डिटेंशन सेंटर की व्यवस्था होती है।
जी।
कोई भी देश, आप कहीं भी चले जाइए, आप पाकिस्तान चले जाइए, आपका वीजा समाप्त हो जाएगा, आप क्या करेंगे?
चलिए चलिए, हाँ होती होती
बात दूसरे देश की बात क्यों
और
अमेरिका में सबसे ज्यादा है।
होती है? हम पहले भारत की बात कर रहे हैं कि क्या हमारे क्या डिटेंशन है या नहीं है।
हाँ, नहीं नहीं ना ना बिल्कुल दुआ जी, ये तो भारत में हमेशा बात, बात दूसरे देश से होती है।
हम हम अपनी बातों को न छोड़ के कभी विदेश चले जाते हैं, कभी पाकिस्तान चले जाते हैं,
यहाँ जिसको आप जिसका जिसको जिसको आप बचाने की बात कर रहे हैं वो अपना
अरे
ये सही नहीं है।
प्रचार भी
दिनेश जी आप
नहीं,
पाकिस्तान में कर,
मुद्दे
ये सही नहीं है।
मुझे मुद्दे
पर आइए,
हम
पे रहने दीजिए।
मुद्दे पर आइए।
अरे यही
हमारे देश की
कितने हैं
लोग तो मुद्दे से हटा रहे हैं।
समस्या क्या है उस पर बात कीजिए।
डिटेंशन सेंटर?
सवाल आप
रोज़गार पे बात नहीं
हाँ
पूछते हैं, जवाब ये देने
करेंगे।
हाँ नहीं आप बोलिए ना, कितने हैं डिटेंशन सेंटर, जानकारी दीजिए
लगते हैं। मैं कह रहा हूं कि जो भी जो भी भारत सरकार के गृह मंत्री ने कहा है, जो भी भारत सरकार के प्रधानमंत्री ने कहा है,
जी।
हाँ जी,
बिल्कुल सही। अंतर आपको कहां दिख रहा है मुझे बताइए ना। जो गृह मंत्री, जो संसद में जी
दिनेश
अंतर ये दिख रहा है कि
किशन रेड्डी ने बोला उसमें गलत
जी आपने नहीं सुना है,
रामलीला ग्राउंड से प्रधानमंत्री कहते
कहां है? नहीं, उसमें गलत
दिनेश जी आपने बयान
हैं डिटेंशन नहीं
कहां है?
नहीं सुना
है,
उसमें
है या हमें बुद्धू
हमने बनाया
गलत कहां है?
बना रहे हैं?
नहीं है, और
नहीं, उसमें गलत कहां है?
नहीं आप,
दूसरी तरफ बना हुआ है।
नहीं, इसके नहीं, हम बिल्कुल हमने सुना है।
आपने बयान नहीं सुना है या हमें नहीं, आप बताइए ना, कंफ्यूजन आपको कहाँ है सर?
हर देश में अपना डिटेंशन सेंटर होता है और हमने अभी इस समय जो गतिविधियां चल रही हैं इनके लिए हमने कोई डिटेंशन सेंटर नहीं बनाया है।
जी जी
है देश में डिटेंशन सेंटर है, उसकी चर्चा संसद में माननीय गृह राज्य मंत्री ने लिखित में बताई है, पढ़ के सुनाया है।
जी। इसकी बात तो अमित शाह ने नहीं कही, इसकी बात तो अमित शाह ने कही।
तो इसमें इस क्या चीज आपने सुना नहीं?
उन्होंने कहा, उन्होंने सर पूरा का पूरा इंटरव्यू
नहीं तो आप कहिए सुना है, उनका इंटरव्यू सुनिए
इन्होंने भी नहीं सुना।
मैंने देखा है, पूरा का पूरा इंटरव्यू देखा है,
ना, उनको इंटरव्यू सुनाइए।
इन्होंने भी नहीं
नहीं,
यहाँ बैठे
सुना।
मैंने
मीडिया भी
तमाम पत्रकार को आप
सुना,
गलत है।
नकार देंगे।
मैंने सुना।
उन्होंने
आप आप
संसद में संसद में
कहा मेरी जानकारी
दिखाइए, नहीं आप
2014 में
के हिसाब से
दिखाइए, आप
संसद में बोला उन्होंने।
सिर्फ एक, सिर्फ एक है Assam
दिखाइए, आप दिखाइए।
2014 में संसद में बोला है।
में। इस क्या बात कर रहे हैं अनिल मिश्रा जी, प्रेम कुमार जी, नहीं नहीं नहीं, प्रेम कुमार जी और अनिल मिश्रा जी, मैं वो भी निकलवा दूंगी सर, बाइट निकलवाने में
आप श्वेता जी बैकअप टीम को कहिए दिखाए इंटरव्यू। आप ना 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 आप इंटरव्यू दिखाइए, ऐसे कैसे बात करेंगे गलत? नहीं, आप दिखाइए ना।
दिनेश जी ध्यान
हाँ
मुझे ज्यादा वक्त नहीं
भटकाने के
बिल्कुल निकलवाइए,
लगेगा।
लिए सिर्फ़ ये बात करना ही
बिल्कुल निकलवाइए,
प्रेम कुमार जी,
गलत है।
दिनेश
बिल्कुल निकलवाइए।
प्रेम कुमार जी, ये क्या बातों को उलझाने की कोशिश कर रहे हैं?
देश का प्रधानमंत्री तो Ramlila Maidan में बोल रहा है।
अरे कौ, कौन उलझा रहा है?
आप
दिनेश जी
जब आप चर्चा करिए, देखिए माननीय गृह मंत्री जी ने जो कहा उन शब्दों को आप कोट करिएगा।
आप भटका रहे हैं। आप जवाब को भटका रहे हैं।
उन
बिल्कुल आप आप
हाँ, उन्होंने उन्होंने कहा कि नहीं है,
शब्दों को ही अनिल मिश्रा जी,
आप सुन लें, मैं बता दूं।
दिनेश जी देखिए,
बिल्कुल नहीं नहीं, अनिल जी को बताने दीजिए।
देखिए एक मिनट प्रेम जी, मैं अभी दिनेश जी बोले, मैंने अगर स्टार्टिंग में शायद दिनेश जी तब आप नहीं आए थे, मैंने इसीलिए कहा था कि राजनीति की आज के वर्तमान की राजनीति में नैतिकता और सुचिता की अगर आप उम्मीद करते हैं तो आपसे बड़ा बेवकूफ कोई नहीं है।
हाँ, चलिए चलिए, हम
अभी दिनेश जी ने कितना बड़ा बड़ा लेक्चर दिया, अच्छा लगा सुनकर। दिनेश जी व्यक्तिगत मत लीजिएगा, लेकिन रेनकोट पहन के नहाने वाला, कितने करोड़ की गर्लफ्रेंड से लेकर अगर गिनाना शुरू करूंगा ना तो शायद इतना स्तर अभी आज भी नहीं गिरा है।
नहीं तो रेणुकोट पहन के
नहीं नहीं, व्यक्ति व्यक्ति
आज तो सिर्फ इतना ही कहा गया,
नहाने में गलत
व्यक्ति
सुन
क्या है?
प्रकाश न करें।
ले अब आप सुन ले प्लीज, अब अब प्लीज प्लीज़ सुन ले, प्लीज़।
रेणुकोट पहन के नहाने में गलती क्या है?
तो आरएसएस का प्रधानमंत्री कहने में गलती क्या है?
आज के जमाने नहीं, अनिल जी, आज भी मैं आपसे कह रहा हूँ कि शब्दों की शब्दों सब सब शब्दों की मर्यादा, शब्दों शब्दों उसके आगे के सेंटेंस में दिक्कत है, संस्कार नहीं।
आरएसएस का क्या कोई गाली है? आरएसएस कोई गाली है? आरएसएस तो एक सम्मानजनक शब्द है। और तो फिर आपको इतना क्या दिक्कत आ गई? क्या मैं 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 आपको बता मैं आपको और बता रहा हूं, सुन लीजिए आप, और सुन, आप सुन लीजिए, मैं और आपको बता दूं, यहां ब, बात सुन ले अब आप, अब आप बात नहीं देखिए, अब आप
चले गए ना राहुल गांधी एक दिन आरएसएस के शाखे में जाके देखें, नहीं तो अनिल जी आप गए होंगे, ना गए हो तो आप जाके देखिए। और और उनके प्रधानमंत्री ने कहा था, उनके प्रधानमंत्री ने कहा था, दे,
सुन लीजिए ना Dinesh ji,
अब आप बात
देश के सेना अध्यक्ष ने कहा था
patience, have patience, have patience
देखिए,
कि सबसे ज्यादा अगर अनुशासित कोई
Dinesh ji.
देखिए बात
Dinesh
अनुशासित कोई ऑर्गेनाइजेशन
बात
ji बात को
है, राष्ट्रीय
सुन ले,
घुमाइए मत।
स्वयंसेवक है।
बात सुन, बात बात सुन ले मेरी, एक मिनट सुन ले, मैं आप ही बात रख रहा हूं।
कैसी बात आप कर रहे हैं?
अभी दिनेश जी ने कहा कि अगर जानते हुए गलत बात कही जाए तो वो गलत होती है, अनजाने में कोई कह जाए तो। क्या देश के प्रधानमंत्री को ये नहीं मालूम हमारे देश में कितने डिटेंशन सेंटर है? वो लाखों लाख पब्लिक के सामने चैलेंज के साथ मजाक उड़ाती है और ये लाइन प्रयोग करती है कि अभी हमारे देश में कोई डिटेंशन सेंटर खुला ही नहीं है।
नहीं है।
आप इस लाइन का जवाब दें, क्या प्रधानमंत्री को यह जानकारी नहीं थी?
नहीं, उस ना
अगर थी तो इसका मतलब उन्होंने झूठ बोला। आप इन दो प्रश्नों का जवाब दे दें।
प्रधानमंत्री झूठ नहीं। और नहीं नहीं अनिल जी, जिस शुचिता और नैतिकता आपने एक शब्द इस्तेमाल किया कि आज के परिप्रेक्ष्य में किसी भी पार्टी किसी नेता से नैतिकता और शुचिता की बात नहीं की जा सकती, आपने कहा। मैं आज मैं हाँ बिल्कुल, जरा सुन सुन, यही वहीं से शुरू कर रहा हूं।
बिल्कुल, मैं मैं चैलेंज के साथ कह रहा हूं।
बिल्कुल आज की भी राजनीति में भारतीय जनता पार्टी ही एक राजनीतिक दल है जिसमें नैतिकता और शुचिता की बात की जा सकती है। सुन श्वेता जी, मैं बता रहा हूं, जरा
फिर वही देखिए, फिर वही
आप मान ले
अरे आगे की लाइन
सर हंसी
शुरू हो गया।
कौआ कान ले गया, कौआ
दिनेश जी आप कह रहे हो
हंसी
ये आप
आधी लाइन
आ गई।
कह रहे जनता कह
सुनिए, आधी अरे पूरी तो
अरे हम क्यों मानेंगे
मुझे लगता है
होने दो,
भारत
सारा पैनल बैठा हंसने लगा
अरे आप भगवान थोड़े हो।
अरे पूरी तो होने दो बात,
सर। सर
कोई भगवान
पूरी तो होने दो बात,
देखिए, मुझे माफ कीजिएगा, मुझे
मानेंगे
पूरी तो होने दो बात।
हंसना नहीं चाहिए था, लेकिन पूरा पैनल हंसने लगा।
ना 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 ना, काम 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 वाह वाह,
भगवान हो या आप ये
नहीं तो प्रेम जी, दो, दो मैं चाहूंगी,
लाइन तो बात सुन, पूरी होने दो
के लिए आए हो तो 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 क्या सुनेंगे हम
मैं चाहूंगी प्रेम जी भी कुछ कोट कर
ना।
आपकी बात को?
अरे श्वेता जी, ये बात तो पूरी होने देते।
रहे थे आपके आने के पहले। अरे नहीं नहीं, जब आपने सुचिता की
दंगे सारे जितने भी दंगे कराते
कौआ ले गया, कान ले
बात कर
हो भारतीय जनता पार्टी
गया, कान ले गया,
दी तो प्रेम जी
कराती है।
कान ले
की बात
सारे
गया,
पूरी हो जाने दीजिए।
बलात्कारी बीजेपी
नहीं,
जितने
सीए
जब
के लोग हैं।
आ
बलात्कारी हैं वो
ये कह रहे हैं
गया,
बीजेपी
गारंटी से, जब गारंटी ले रहे हैं प्रेम जी,
कैल आ गया, ड्रेस से निकाल देगा। ये चरित्र है,
शांत न रह जाए।
जब गारंटी ले रहे हैं तो प्रेम जी, जब
ये चरित्र है।
स्वच्छता किस बात की?
सुचिता की गारंटी ले रहे हैं
आपकी शर्म आनी चाहिए दिनेश जी,
शर्म आपको आनी चाहिए।
तो प्लीज प्लीज प्लीज
अच्छा आप शांत हो जाए
शुचिता की और नैतिकता
प्रेम जी प्लीज।
तो मैं बोलूं।
की बात कर रहे हैं, नैतिकता और शुचिता की बात
कोई नैतिकता नहीं है।
आपके अंदर नैतिकता है ही नहीं।
आपको नहीं लगता है, आपको नहीं लगता है।
दिनेश जी शांत हो जाए तो मैं बोलूं।
आपको चश्मा, आपके पास
दिनेश जी, दिनेश जी, दिनेश जी,
दिखाने के दिखाने के बाहर
कांग्रेसी चश्मा है ना,
दिनेश जी, दिनेश जी,
कुछ है, खाने का
कैसे दिखेगा,
दिनेश
कुछ है।
कैसे दिखेगा?
जी, दिनेश जी, दिनेश जी, दिनेश जी,
ये बीजेपी का ये है।
अगर श्वेता जी बात
हमारे आदरणीय
एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, नहीं नहीं
पूरी करने दिए होते तो शायद
प्रधानमंत्री
नहीं नहीं नहीं,
सहमत हो जाते।
डंडे
आपने जब गारंटी
नहीं ले रहे किसी को भी,
डंडे को कंघी बेचते हैं।
ली तो सवाल उठता है। गारंटी ली ना सर आपने, गारंटी ली ना प्रेम
नहीं, गारंटी ले तो पूरी बात सुने,
हम
जी,
गारंटी ले तो पूरी बात सुने।
मानते हैं कि देश के प्रधानमंत्री
आपने गारंटी ली ना, अरे
हम बता रहे हैं कैसे शुचिता और
हमारे बहुत
आपने गारंटी ली, चलिए बोलिए।
नैतिकता है ना, सुनेंगे तब तो।
आपकी क्यों सुनेंगे हम
मार्केटिंग
अरे सुने ना
बात?
दिनेश जी
करने में बहुत अच्छे थे।
ना, सुनना पड़ेगा। अरे मैं आया हूं
शांत हो जाइए तो मैं बोलूं कुछ।
दिनेश जी देश के प्रधानमंत्री हमारे अच्छे मार्केटर हैं।
सुनाने के लिए, आपको सुनना होगा। मैंने आपको सुना, मुझे भी सुनिए।
श्वेता जी शांत करिए
बस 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 बस
नहीं
तब मैं बोलूं कुछ।
बस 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 बस, एक मिनट, एक
अनिल जी बोल रहे थे, आप बीच में बोल पड़े।
नहीं, आप अनिल जी के भी प्रवक्ता हैं।
मिनट, एक मिनट, एक मिनट, संजीव जी प्लीज डिबेट किसी और मत ले जाइए, मुझे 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 सवाल रखने दीजिए please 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 Dinesh ji please, क्योंकि आपने गारंटी ली सर, तो नहीं नहीं आप देखिए, आप गारंटी इतने अच्छे से ले रहे हैं ना कि आप गारंटी ले रहे हैं, तो प्रेम कुमार जी का भी सवाल है, आपके आने से पहले उठ चुका है, इसीलिए मैं उन्हें कह रही हूँ कि एक बार कोट कर दे, फिर साथ में जवाब दीजिएगा, ठीक है प्रेम जी।
नहीं, आप यहाँ पे ठेका लिए हैं। नहीं, कोई भी बोलेगा आप बोलेंगे। गजब महाराज, कहां कहां से पकड़ के ला देते हैं। नहीं, मैंने ये कहा श्वेता जी, नहीं श्वेता जी, मैंने सिर्फ बिल्कुल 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 नहीं, हाँ श्वेता जी बिल्कुल, मैं मैं श्वेता जी ठीक है ठीक है ठीक ठीक।
नहीं, मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि उन्नीस सौ चौरासी से पहले तो इस देश में राजनीतिक शुचिता थी ही नहीं ना। बीजेपी तो उन्नीस सौ चौरासी में आई है, उसके बाद राज, राजनीतिक शुचिता आई। संघ पर दो दो बार प्रतिबंध लगे, प्रतिबंध लगे, ये सच्चाई है। और
और वो और वो प्रतिबंध जो है बिना शर्त हटाए भी गए। ये भी इस सच्चाई को स्वीकार कीजिए।
अब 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 इनसे आपसे जवाब ले लीजिएगा।
आप प्रेम जी सच्चाई को स्वीकार कीजिए, इस विषय को मत रखिए, ये बिल्कुल अनावश्यक विषय है।
हो गया, आपकी बात आ गई, आपकी बात,
नहीं नहीं, संघ का योगदान
दो बार प्रतिबंध
आपका पॉइंट आ गया, ठीक है,
क्या रहा है भारत में भैया,
लगा क्यों लगा, क्यों
लेकिन बोलने दीजिए,
ये बता दो।
लगा? दो बार प्रतिबंध लगा क्यों लगा?
अरे चलिए
अब बोल लीजिए, बोल लीजिए।
कोई कारण आप मुझे बताइए ना, वो स्पेसिफाई कीजिए।
चलिए, वो एक अलग डिबेट का विषय है। दीपक शंखधर जी वो पूछ रहे सवाल, पूछ लेने दीजिए। दीपक जी अभी आरएसएस को लेकर बहस नहीं है, आरएसएस को लेकर बहस नहीं है सर, मुझे आगे बढ़ाना है शो को,
मैं प्रेम कुमार जी जानना चाहता हूँ कि वो प्रतिबंध क्यों लगाया गया, कोई कारण बताया गया क्या?
प्रेम जी, ये डिबेट को भटकाने
प्लीज प्लीज।
अच्छा, डिबेट डिबेट डिवाइड हो रहा है, आप
वाली जो बीजेपी की राजनीति की बात है उसी से है।
मुझे बताइए ना, प्रतिबंध लगा तो क्यों लगा और प्रतिबंध
प्रश्न वो
प्रधान प्रधान
हटाया तो क्यों हटाया?
हो गया, हो गया, हो गया,
मुझे बताइए
प्रधानमंत्री भी भटकाते हैं,
हो गया, हो गया, हो गया।
कि वो प्रतिबंध
आरएसएस
सवाल हो जाए तो मैं जवाब दे दूँ, बीच में बोलता नहीं।
लगा तो क्यों लगा और प्रतिबंध हटाया तो क्यों हटाया, मुझे दोनों कारण बताइए।
एक मिनट, दीपक शंखधर जी, दीपक शंखधर, दीपक शंखधर जी, हो गया, हो गया, हो गया, हो गया, हो गया, हो गया दीपक जी, दीपक जी, दीपक जी, प्रतिबंध लगना सही है और हटना भी लोगों को पता है, लेकिन आज मुद्दा प्रतिबंध का नहीं है।
अनर्गल बात मत कीजिए। आप एक वरिष्ठ पत्रकार हैं, आप सम्माननीय, आप सम्मानजनक हैं, लेकिन ऐसा अनफैक्चुअल बात करेंगे ऐसे ही उम्मीद नहीं करते हम आपसे, ऐसी उम्मीद हम आपसे नहीं करते हैं।
बोलने नहीं देंगे,
माफ कीजिएगा, माफ
बताइए ना,
बगल में बैठे हैं आप।
कीजिएगा, आवाज ऊंची कर देने से डिबेट को किसी और दिशा में मत मोड़िए।
आप बताइए ना,
यहाँ सबको पता है कि
डिटेंशन पर डिबेट चल
आप
दो
रही थी।
बताइए ना कि प्रतिबंध लगा तो क्यों लगा और प्रतिबंध हटा तो क्यों हटा,
बार अगर, अगर प्रतिबंध लगा है तो प्रतिबंध हटा क्यों? प्लीज प्लीज, ये डिबेट का इशू नहीं है। सवाल रख रहे हैं प्रेम जी, और प्लीज सवाल रखने दीजिए प्लीज।
बता दीजिए। तो फिर यहाँ क्यों रखा प्रेम कुमार जी ने यह विषय यहाँ क्यों रखा, मैं जानना चाहता हूं।
दीपक जी, दीपक जी, उनका राइट बनता है वो सवाल देने, वो सुनिए, सुनिए दीपक जी, दीपक जी एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, आप संघ विचारक हैं और आपसे मैं ये उम्मीद नहीं
ये देश को भटकाने का काम मत कीजिए। आप ऐसे पटल पर बैठे हुए हैं जहां से लाखों लाख लोग प्रभावित होते हैं, आप यहां बैठकर गलत बात करेंगे क्या?
हो गया,
आप यहां बैठकर गलत
करती, मैं आपसे ये उम्मीद नहीं
आप आपका कहा
कमिटमेंट करेंगे क्या?
करती।
हुआ हो गया, आपका
दीपक जी प्लीज, हो गया, हो गया, चलिए
प्रेम जी आप अपना सवाल
कहा हो, हो गया।
चलिए एक मिनट
नहीं,
पूरा कर लीजिए, मैं जवाब देता हूँ।
पूरा कीजिए
जी
मैं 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 अब अभी जो बातचीत चल रही थी, दिनेश जी कह रहे थे संघ की तारीफ कर रहे थे, बीजेपी की तारीफ कर रहे थे, दूसरों को बुरा बता रहे थे, तो उस पर मैं कह रहा था कि कि संघ, संघ पर, इसी संघ पर दो बार प्रतिबंध लग चुका है और उस पर ये आज प्रवृत्ति हो गई है कि इस देश में जो सत्ता के साथ में नहीं है वो शिष्टाचार भी नहीं है, उसको संस्कृति भी नहीं है, उसको बोलना भी नहीं आता है, वो गद्दार भी है, देशद्रोही भी है।
प्रेम जी प्लीज जी। चलिए चलिए, हाँ हाँ
जवाब दे दूं श्वेता जी,
ये ये चीज, ये कल्चर बन गया,
आप दे दीजिए।
अब श्वेता जी मैं जवाब दे दूं।
विरोध, जो विरोध में है वो देशद्रोही है।
वो देशद्रोही है, वो देशद्रोही है।
तो ये, ये जो कल्चर बन गया है, इसी के तहत आप बोलते
चलिए चलिए
अब श्वेता
चलिए दिनेश, दिनेश
रहिए अपने आप को देशभक्त।
जी, अब प्रेम जी जरा सुन लीजिए। देखिए दो चीजें, ऐसा नहीं आपने कहा क्या अड़तालीस के पहले, मतलब बीच में मत बोलिएगा, आपने कहा क्या अड़तालीस के पहले सुस्ता नहीं थी, ठीक,
चौरासी के पहले,
अड़तालीस
चौर नहीं
चौरासी
चौरासी की बात,
चौरासी के पहले, चौरा, अड़ता, चौरासी, अड़तालीस, चौरासी, ये चौरासी, चौरासी, चौरासी के पहले क्या सुस्ता नहीं थी?
आपका ज-, आपका जन्म चौरासी हुआ है, इसलिए मैं चौरासी कर रहा हूँ। जी
देखिए राज, जैसे हर चीज में श्वेता जी परिवर्तन प्रकृति का शाश्वत नियम है, पहले सुस्ता की राजनीति थी, बाद में मनी पावर आ गई, सुन सुन लीजिएगा प्रेम जी, फिर मनी पावर की राजनीति हो गई, फिर बाद में मसल्स पावर की राजनीति हो गई, अब फिर से मोरल वैल्यू की राजनीति। देखिए एक चीज श्वेता जी आपको एक्सेप्ट हो सकता है, मेरी बात से पता नहीं अनिल जी और प्रेम जी सहमत होंगे कि नहीं या कोई मजबूरी होगी। मैं आपको बताता हूं, मोदी जी के केंद्र में आने के पहले कभी भी आप ट्रेवल करिए, श्वेता जी आप भी शायद ट्रेन में जाती हो, हम लोग अगर कहीं कुर्ता पैजामा पहन के ट्रेन में चले जाए ना तो सारे तरह के एलिगेशन सिर्फ नेताओं पे लगते थे। मोदी जी की वापस आने के बाद कम से कम इसमें कमी आई है, इसको लोग पता नहीं स्वीकार करेंगे कि नहीं। और पूजनीय कौन होता है? जब व्यक्ति अपने लिए नहीं करता है। मैं उदाहरण देता हूं, विवेकानंद जी जब तक जब नहीं,
कहीं और चले गए। दिनेश जी, ये जवाब
पूरा देश पूरा देश
एक जरा प्रेम जी, प्रेम जी, दस सेकंड दोगे, दस सेकंड, दस
नहीं है, नहीं नहीं, ये जवाब नहीं एक्सेप्टेबल है।
आप तो लगातार
सेकंड, अरे
नहीं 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 नहीं
बोल रहे हैं, आपको पूरे
दस
दूँगी, नहीं दूँगी सर।
मौके मिल
सर सर
सेकंड, दस
रहे हैं,
आप मुद्दा
सेकंड दे दीजिए,
आप एक
मोड़ रहे हैं, आप मुद्दा मोड़ रहे हैं सर।
दस सेकंड दे दीजिए, दस सेकंड दे दीजिए,
लेना चाह रहे हैं।
भाषा के इस्तेमाल पर शुरू हुआ था।
दस सेकंड दे दीजिए, दस सेकंड दे दीजिए दुआ जी, अरे दुआ जी दुआ कर रहा हूं, दस सेकंड दीजिए।
मुझे माफ कीजिएगा, मुझे संजय गौतम के पास जाना पड़ेगा। नहीं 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 नहीं,
नहीं
डिबेट डिबेट
मेरे पास टाइम नहीं है सर।
नहीं कैसे
नहीं डिबेट
संजय गौतम जी, नहीं
आप बात ना,
किस चीज़ पे है?
नहीं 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 नहीं, नो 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 दिनेश जी,
आप या आप तय करेंगे कि ये तय करेंगे?
नहीं नहीं डिबेट तो वही
आप
जब
तय करेंगे।
मुद्दे को मोड़ रहे हैं, आप मुद्दे को
हाँ तो फिर नहीं,
डिबेट किस चीज़ पे है?
मोड़ रहे हैं सर,
अरे जो प्रेम जी ने जो सवाल उठाया उसका
कहाँ है? नहीं नहीं
आप कहां ले जा रहे हैं?
जवाब मैं तो
संजय
आप आप
मैंने
गौतम जी,
मोदी जी की इमेज
कहा गजब स्थिति है,
संजय गौतम जी, संजय गौतम
मेक ओवर करने से
नहीं क्यों नहीं
जी,
नहीं नहीं
करूं, मैं किसकी करूं,
संजय गौतम जी,
तो डिबेट किस किस लिए डिबेट कर रहे हैं?
मैं किसको कर, कह रहा हूं मोदी जी, मैं किसका
बस
नहीं
मैं, मैं, मैं
time up,
नहीं नहीं
मेक ओवर करूं, किसका
time up,
मेरे को झूठ जो
करूं, आपका?
time up sir, sir time up,
झूठ जो रैली में झूठ बोल रहे हैं
जरा अरे सुनिए ना, मैं
time up sir, time up.
सबके सामने 130 करोड़ आदमियों को झूठ बोल रहे हैं।
आप जिस मुद्दे, आप मुद्दे पे बोलिए, मैं टाइम दूँगी, लेकिन प्लीज नहीं, मैं
मैं नहीं, आप प्रेम जी
NRC CAA किस लिए लाए?
सर, नहीं, नहीं, मेरे पास
ने जो मुद्दा उठाया मैं उसी का
मोदी के
सर आप लोग
जवाब दे रहा हूं।
लोग गिर
ऑलरेडी लेट हैं, आप
नहीं,
बेरोजगारी थी,
ऑलरेडी लेट हैं,
अरे अजीब स्थिति,
किसान नहीं थे।
ऑलरेडी लेट हैं।
नहीं तो हम भी नहीं बोलने देंगे, बोलिए कोई बोले नहीं, मैं सबके बीच में बोलूंगा।
नहीं, आपने सुचिता की बात उठाई थी। एक मिनट, संजय गौतम,
आप डिबेट को भटकाओ मत।
श्वेता जी आप तय कर लीजिए, नहीं आप
नहीं नहीं डिबेट
संजय गौतम,
तय करेंगे।
दिनेश
प्रेम जी ने,
डिबेट को भटकाओ मत आप
दिनेश जी, आपने
प्रेम जी
प्लीज़।
इस बात का जवाब नहीं दिया, आपने इस बात, आपने इस
आपने जो सवाल, आपने जो सवाल कौन सा नहीं,
आप डिबेट को
बात का जवाब नहीं दिया कि प्रधानमंत्री जी ने कहा कि देश में डिटेंशन सेंटर
संजय गौतम जी
हाँ
नहीं है, झूठ बोला कि नहीं बोला?
नहीं है।
उसको डिबेट को भटका
हाँ बस बस बस, बस रुक जाइए बस।
बोलिए, झूठ बोला कि नहीं बोला?
हाँ नहीं, इसका जवाब हम तब देंगे जब आपके पहले वाले सवाल का भी जवाब देंगे।
बस।
नहीं, पहले ये बताइए।
नहीं नहीं, पहले इसका दे
नहीं
नहीं ना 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 ऐसा
दीजिए, आप
सर, मुद्दा आप ये है,
नहीं है, बिल्कुल
इसका दे दीजिए पहले, आप पहले
मुद्दा ये है दिनेश जी,
नहीं, सवाल क्यों नहीं?
वाला मैं भूल गया, मैं
मुद्दा ये है, मुद्दा
आपने क्यों भूल गए,
भूल
ये है।
क्यों भूल गए?
गया पहले वाला सवाल, आप अभी का जवाब दीजिए।
आप, आप दुनिया को दिखा रहे हैं बोल के चैनल से पूरी दुनिया आपको सुन रही है, आप भूल जा रहे हैं।
नहीं नहीं नहीं, आप इसका जवाब दीजिए, आप सवाल से भागिए मत,
नहीं नहीं नहीं, क्यों नहीं?
सर
आपने सवाल
आप सवाल से
मेरे पास वक्त की
उठाया क्यों?
भागिए मत।
आपने सवाल उठाया क्यों?
कमी है। दिनेश जी अगर आप जवाब देते हैं तो
आपने
प्रधानमंत्री ने झूठ बोला
सही है,
सवाल उठाया क्यों?
कि नहीं बोला?
नहीं तो मैं संजय गौतम के पास जाऊँगी।
आपने सवाल उठाया तो आप जवाब लीजिए ना।
मैंने उनको वक्त नहीं दिया है,
ना आपने सवाल क्यों उठाया? आपने सवाल जब इससे नहीं ताल्लुक ना,
आप, आप सब, आप जो जवाब, जो सवाल है
माफ कीजिए, आप
नहीं नहीं नहीं, आपने उठाया,
उसका जवाब नहीं देना चाहते।
माफ कीजिए।
आपने उठाया कि नहीं उठाया?
दिनेश जी आपको जवाब देना है, आपको देना है।
प्रेम नहीं, हीरा जी, श्वेता जी, प्रधानमंत्री ने झूठ नहीं कहा, नहीं कहा, नहीं कहा।
क्या प्रधानमंत्री ने झूठ कहा? नहीं कहा। हाँ ना, नहीं कहा, नहीं कहा, नहीं।
कैसे
चलिए संजय गौतम, संजय गौतम जी,
कांग्रेस ही झूठे हैं, प्रधानमंत्री नहीं। मैं बता रहा हूं,
पार्लियामेंट में बोला गया।
संजय गौतम जी, संजय गौतम जी, एक मिनट, एक मिनट सर, सर एक मिनट, दिनेश जी एक मिनट, एक मिनट,
सुनने दीजिए ना, मैं, मैं नहीं बोलने दूंगा, नहीं, मैं भी बीच में बोलूंगा, मैं भी बीच में बोलूंगा,
ये कह रहे हैं,
एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, एक
मैं भी बीच में बोलूंगा। प्रेम जी ने सवाल उठाया, जवाब दूंगा बस ना।
नहीं नहीं, ये कह रहे हैं कि
मिनट,
अगर आपने सवाल उठाया तो जवाब
देश में डिटेंशन सेंटर
एक
दूंगा,
नहीं है।
मिनट।
नहीं सवाल,
देखिए दिनेश जी भी झूठ बोल रहे हैं,
अगर आप दोनों मुझे
सवाल, सवाल नहीं,
प्रधानमंत्री जी के साथ साथ
सुनेंगे
आपको ऐसे झूठे
दिनेश जी
तो प्लीज।
लगेंगे,
देखिए
भी झूठ बोल रहे हैं
आपको तो
एक तो आप लोग लेट है सर,
कि देश में डिटेंशन सेंटर
सोनिया सच्ची लगेंगी,
सर
नहीं है।
आपको राहुल गांधी सच्चे लगेंगे, आपको कांग्रेसी,
फॉलो कर रहे हो आप प्रधानमंत्री
अब बताइए, और अब क्या डिबेट किया जाए?
आदर्श होते हैं और वो
दिनेश जी,
आपको कांग्रेसी
देश में डिटेंशन सेंटर
दिनेश जी,
चश्मा होगा,
नहीं है, दिनेश जी कह रहे हैं।
दिनेश जी, और संजय गौतम जी, तमाम
चश्मा है, आपको सारे भारतीय जनता
कांग्रेसी चश्मा नहीं है, हिंदुस्तानी
गेस्ट से,
पार्टी के झूठ लग रही है।
चश्मा है।
तमाम गेस्ट से मैं आग्रह करती
नहीं
बिल्कुल।
हूँ, प्लीज प्लीज टाइम
अब
ये हिंदुस्तानी चश्मा है, कांग्रेसी
बहुत कम है, आप लोग ऑलरेडी
ना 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 ना,
चश्मा नहीं है।
लेट थे, आप ऑलरेडी लेट थे, प्लीज जनता को समझ लेने दीजिए
अरे आप जिसको पूछ रहे हैं वही हिंदुस्तानी नहीं है, चश्मा कहाँ से हो जाएगा?
आप बोलो तो गाली, दूसरा बोले तो गाली।
प्लीज। संजय गौतम,
ना ना
ये
संजय गौतम, संजय गौतम, Dinesh ji please.
ना, आप करें तो रासलीला, दूसरा करे
Sir already आप लोग लेट हैं, चार मिनट बचे हैं मेरे पास, वो मैं पूछ लूं किसी और से, आप तो दे नहीं, आपने कह दिया ना कि नहीं झूठ नहीं बोल, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, एक,
नहीं, जब सवाल उठे तो, तो सवाल को रोक दिया करिए श्वेता जी। अगर प्रेम जी ने सवाल उठाया तो आपको सवाल उठाने के पहले पूछना था।
आपने जवाब ही नहीं दिया ना दिनेश
नहीं, क्यों नहीं दिया
ये बोलने ही नहीं देंगे।
आप सुन नहीं रहे हैं
जवाब ही नहीं दिया, आप
आपने सवाल तो
दिनेश जी, आप सुन नहीं
ये
भी झूठे हो गए।
रहे हैं दिनेश जी, आप सुन नहीं रहे
नहीं है।
ये सबको
हैं दिनेश
भारतीय जनता पार्टी के
सबको एक
जी, माफ कीजिएगा,
कोई नया डिटेंशन
नाचना वो गलत
ये
सेंटर नहीं बनाया।
है।
व्यवहार बिल्कुल,
जवाब तो दे
मानते हैं कि देश
ये
रहा हूं, आप
के प्रधानमंत्री
व्यवहार बिल्कुल सर
सुनेंगे ही नहीं,
ने झूठ
पूरे देश की जनता देख रही है।
आप सुनेंगे ही नहीं,
अपमान के गौतम
संजय गौतम, संजय गौतम, संजय गौतम, इन्होंने तो कह
आप सुनेंगे ही नहीं।
मैं सीधा सा स्पष्ट कह रहा हूँ कि
दिया कि प्रधानमंत्री ने झूठ नहीं कहा। एक मिनट, एक मिनट संजय गौतम जी, मेरा सवाल सुन लीजिए, मेरा सवाल सुन लीजिए, पहले ही बहुत वक्त बर्बाद कर चुके हैं, एक तो लेट थे सर, और प्लीज जनता को थोड़ा समझ लेने दीजिए, हम लोग ऑलरेडी आधी डिबेट निकाल चुके थे। मेरा सवाल आपसे है, दिनेश जी ने कह दिया कि प्रधानमंत्री ने झूठ नहीं कहा, हमने प्रधानमंत्री को भी सुना, हमने अमित शाह को भी सुना, और इतने मेरे पास फिगर्स फैक्ट्स हैं कि कितने डिटेंशन सेंटर हैं और कितने लोग अभी रह रहे हैं, कितने बन रहे हैं, कितने दिए जा चुके हैं पैसे सेंटर की तरफ से। लेकिन सवाल ये उठता है कि राहुल गांधी जब इस तरह का गंभीर मुद्दा उठा रहे हैं, पहले तो अफवाह कौन फैला रहा है? डिटेंशन सेंटर कोई आज तो है नहीं, पहले से बना हुआ है, तो क्या पहले से राहुल गांधी को पता नहीं था कि डिटेंशन सेंटर बना हुआ है? अगर वो डाल रहे हैं जो बन रहा है सेंटर उसके बारे में, तो इंफॉर्मेशन उसके बारे में भी डालें, जो बन चुका है ऑलरेडी है, कांग्रेस के जमाने से भी है, पहले से भी, और डिटेंशन सेंटर होना कोई नई बात नहीं है। दूसरी बात, ये कौन सी भाषा का इस्तेमाल है? आरएसएस के प्रधानमंत्री और झूठ बोलता है, ये ये लैंग्वेज है सर, ये इस्तेमाल होना चाहिए क्या? कितना गिरेगा सर, भाषा का स्तर कितना गिरेगा? अब इन दोनों सवाल का जवाब दीजिए आप।
पहला सवाल आपका जो है डिटेंशन सेंटर पे, ठीक है, देश देश के भ्रम नहीं बुला रहे, देश के प्रधानमंत्री जो भारत के प्रधानमंत्री हैं और विदेशों में भी सुने जाते हैं, काफी विदेश यात्राएं कर चुके हैं, लेकिन देश में आके और 130 करोड़ जनता को वो झूठ बोल रहे हैं।
भ्रम क्यों फैला रहे हैं सर?
कौन सा झूठ बोल रहे हैं?
ये डिटेंशन सेंटर का उनको पता ही नहीं है, उनको पता नहीं है जो ये आप फिर वही बात है, आप बीच में फिर बोल रहे हैं, आपके बीच में कोई नहीं बोल रहा था, सुनिए ना आप, मैं नहीं बोला, प्रेम जी बोले और भी बोले, मैं नहीं बोला था आपके बीच में।
नहीं, कौन सा? नहीं, आपको पता है जिस डिटेंशन सेंटर को आपने लागू किया, आपने बनाया, आपने बनाया, आपने बनाया, क्यों नहीं बोलेंगे? आप बोले थे, आप बोले थे मेरे बीच में, इसलिए मैं बोल रहा हूं ना। आप बोले थे इसलिए मैं बोल रहा हूं, आप बोल रहे थे मेरे बगल बैठ के, इसलिए मैं बोला, नहीं बोलने दूंगा ना ना।
मैं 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 बाकायदा सबके बीच में चैनल के माध्यम से बोल
जब आप इस देश में
बोल लेने दीजिए दिनेश जी, दिनेश जी
रहा हूं कि देश के प्रधानमंत्री ने झूठ
370 पर
बोल लेने दीजिए,
बोला।
चर्चा आप करें तो अच्छा,
आपने अपनी बात रख दी ना,
दो हजार
पैंतीस ए पर
हो गया,
जो आप
चर्चा करें तो आप अच्छे,
हो गया दिनेश जी, दिनेश जी,
झूठ बोले थे तो उसको
NRC की चर्चा
अरे
हाँ नहीं कर रहे, आप मान नहीं
आप करें
दिनेश जी,
रहे, आप बीच में बोल के कर
तो अच्छे, CAA की
दिनेश जी बोल
रहे हो,
चर्चा करें
लेने दीजिए।
ध्यान डाइवर्ट
आप अच्छे,
अरे
कर रहे हो,
और जब हम उसको लागू करें तो हम बुरे।
कांग्रेस अपनी बात तो कह दे,
ध्यान ध्यान डाइवर्ट कर रहे हो। तेज बोलने से
नहीं, हम हम नहीं
भाषा के स्तर पर,
कुछ नहीं होगा, तेज
ध्यान डाइवर्ट करते हैं,
भाषा के स्तर पर, और भ्रम कौन
बोलने से दिनेश जी कुछ नहीं होगा,
हम हम ध्यान नहीं डाइवर्ट करते
फैला रहा है?
सच्चाई नहीं छुपती।
हैं।
आपके गृह राज्य मंत्री किरण रिजिजू ने 2014 में उन्होंने खुद बोला और आज प्रधानमंत्री मना कर रहे हैं, तो फिर प्रधानमंत्री क्यों मना कर रहे हैं इस बात को?
किरण रिजिजू जी जी हाँ, क्या? अरे तो आपने बनाया है ना, वो है, आपने बनाया है ना, वो है। नहीं, अरे कोई नया नहीं बनाया हमने ना, जो बनाया आपने वो है, आपने बनाया वो है।
तो प्रधानमंत्री क्यों मना कर रहे हैं? देश के प्रधानमंत्री या तो उनके पास पूरी डिटेल नहीं है, या
मैं मैं नहीं, मैं एक
पूरी डिटेल आपकी तरह हमारे यहाँ पिचतीस वाले नहीं है, हमारे यहाँ ढाई हजार पांच सौ वाले नहीं है, हमारे यहाँ सब संस्कारित और पढ़े लिखे लोग हैं।
उनको पीएमओ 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 उनका पूरी डिटेल नहीं देता, या तो गृह राज्य मंत्री या गृह मंत्री अमित शाह उनको डिटेल नहीं दे रहे हैं पूरी।
श्वेता जी,
जी
हमारे यहाँ गृह मंत्री
मैं एक, मैं दिनेश जी
प्रेम जी ये बात बिल्कुल सत्य है।
जेल नहीं, हमारे यहाँ भी सजा काट के नहीं आए हैं।
दिनेश जी से एक मूल प्रश्न पूछना
और जो राहुल जी की बात।
जी।
चाहता हूँ, क्योंकि दिनेश जी बड़े अच्छे प्रवक्ता हैं, ज्ञान अच्छा रखते हैं और मुझे अच्छा लगता है बातों को पूरे गंभीरता से दम से रखते हैं। दिनेश जी, मेरा एक प्रश्न फिर आगे है, क्योंकि मुद्दा आज एक झूठ कौन बोलता है, क्योंकि हमारे प्रधानमंत्री जी ने Ramlila Maidan से भी कई जगह कह दिया कि देश के मुसलमानों को डरने की जरूरत नहीं है। अमित शाह जी ने भी कहा, पूरी सरकार लगी हुई कहने।
जल्दी से पूछ लीजिए फिर सर मुझे क्लोज करना हो।
मेरा एक प्रश्न है, कैप्टन सनाउल्लाह जो कारगिल के हीरो हैं, उनको डिटेंशन सेंटर में डाला गया, वो देश के मुसलमान हैं या नहीं है?
बस अनिल जी, बस सवाल के बाद देखिए, कभी भी डिटेंशन सेंटर में इसलिए नहीं कि कोई हिंदू है कि मुसलमान है, कोई हिंदू है या मुसलमान है। एक मिनट अनिल जी, आपने सवाल आपका पूरा हो गया ना?
मेरे, मेरे प्रश्न का ये जवाब नहीं है।
नहीं नहीं नहीं, पहले पूरी बात सुनिए। कोई हिंदू है कि मुसलमान है, इसके आधार पर डिटेंशन सेंटर में नहीं जाता है ना।
जो डर नहीं, जो कहा गया डर नहीं है। अगर कारगिल का हीरो, आप प्रश्न समझे, आप प्रश्न समझे, नहीं नहीं, आप प्रश्न नहीं, आप
नहीं, आपका प्रश्न हो गया, आपका प्रश्न हो गया।
चलिए।
प्रश्न समझे
मेरा उत्तर यह है ना अनिल जी,
नहीं सर मेरे पास वक्त की कमी है।
नहीं,
अनिल
आपका उत्तर, मेरा
आप प्रश्न नहीं समझे,
मिश्रा जी मेरे पास वक्त की कमी है।
उत्तर यह है कि हिंदू और मुसलमान के आधार पर डिटेंशन सेंटर में आदमी नहीं जाता है, नहीं डाला जाता है।
अगर तुरंत आप 10 सेकंड में जवाब दे पाए दिनेश।
वहां पर हिंदू है कि
आप, आप मेरे,
तो शायद यही कहेंगे बीजेपी यही कहेंगे कि फैक्ट्स नहीं दे पाए वो
मुसलमान है कि बौद्ध है कि सिख है ईसाई है, ये कैटेगरी नहीं होती है।
आप मेरे प्रश्न का,
पेपर नहीं दिखा पाए कारगिल के हीरो रह के भी वो
हिंदू और मुसलमान ना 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 ना, हिंदू
आप मेरे प्रश्न को सुने,
पेपर नहीं दिखा पाए।
मुसलमान आप कर रहे हैं।
चलिए मेरे पास
और देश
आप मेरे प्रश्न को
वक्त की कमी है
में जब तक प्रधानमंत्री
समझे तो।
वक्त की कमी है जो हम समझाना चाह रहे थे जो हम देश की जनता को बताना चाह रहे थे कि
NarendraModi हैं, गृह मंत्री अमित शाह हैं, इस देश में मुसलमानों को डरने की आवश्यकता नहीं है।
श्वेता जी, राहुल जी को अपने अपने भाषा
भ्रम और अफवाह कौन फैला रहा है। वो,
कांग्रेस फैला
का
वो, वो, वो
रही है।
संयम रखना चाहिए, तो देश के प्रधानमंत्री को भी संयम रखना चाहिए और सही रिपोर्ट दे।
भ्रम और अफवाह कौन फैला रहा है, क्यों कंफ्यूजन है, क्यों प्रधानमंत्री और गृह मंत्री के बयान में डिफरेंस है। माफ कीजिएगा मेरे पास वक्त की कमी है और हम ये पूरी अच्छे तरीके से समझा नहीं पाए क्योंकि ऑलरेडी हमारे दो गेस्ट लेट थे और उसके बाद ये जो स्तर हो जाता है वो वाकई में डिबेट होती किस मुद्दे पे है और आप घुमा किस मुद्दे पे जाते हैं, वो तो वाकई आप लोगों से सीखना पड़ेगा सर कि कैसे घुमाना है कि आपके गृह मंत्री भी सही बोल रहे हैं, आपके प्रधानमंत्री भी सही बोल रहे हैं, जनता बेवकूफ है, जनता को समझने दो। यही भ्रम फैलता है सर, तभी दंगे होते हैं और तभी जनता जो है सड़कों पर उतर आती है। नहीं, ये ये आप कहेंगे, ये आपकी तरफ से आरोप रहेगा, लेकिन हम ये जनता के ऊपर छोड़ते हैं। तमाम गेस्ट हमारे साथ चर्चा में शामिल हुए, आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ चर्चा में शामिल होने के लिए। पॉजिटिव नोट के साथ एंड करती हूं तो पॉजिटिव नोट आज यही है कि देखिए प्रधानमंत्री ने जो कहा, गृह मंत्री ने जो कहा और जो हकीकत है आप खुद भी सर्च कीजिए और देखिए। डिटेंशन सेंटर होना कोई बड़ी बात नहीं है, हर कंट्री में होता है और ये होता है, आज के समय से नहीं है, पहले से भी है। लेकिन इसको लेकर भ्रम और अफवाह कौन फैला रहा है, इसको, इसे देखना आपकी जिम्मेदारी है। आप देखिए, अपने आंख कान सब खुले रखिए, किसी तरह की किसी अफवाह पर आप ध्यान ना दें क्योंकि नुकसान अल्टीमेटली आपका होना है, इनका कुछ नहीं जाना है। इसी पॉजिटिव नोट के साथ यहाँ अपने इस शो को खत्म करती हूँ। आप देखते रहिए R9 TV सिर्फ खबरों के लिए। नमस्कार।
ये झूठ है, झूठ है, झूठ है।
आज राहुल गांधी पूरी तरह से एक्सपोज हुए हैं।
न डिटेंशन सेंटर में भेजा जा रहा है, न हिंदुस्तान में कोई डिटेंशन सेंटर है।